Roopmati.
एपिसोड 41 घमंड की जीत। राजकुमारी रूपमती, आप ठीक तो हैं? प्रताप ने अंदर आते ही सबसे पहले पूछा। रूपमती ने अपनी नज़र राजकुमार से हटाकर प्रताप की ओर देखी और फिर वो बिस्तर से उठने की कोशिश करने लगी। लेकिन तभी राजकुमार ने उसे आराम से लेट जाने को कहा। उठिए मत राजकुमारी, अभी आपके लिए आराम करना ज़रूरी है। राजकुमारी के उठने के बीच में ही राजकुमार ने उसे रोक दिया। अब राजकुमारी ने हल्के से अपनी आँखें प्रताप की ओर बढ़ाई और कहा, मैं ठीक हूँ। राजकुमारी को प्रताप बहुत प्यार से देख रहा था। उसकी आँखों की ओर देखते ही राजकुमार के दिल में जैसे आग लगने लगी। उसने एक बार फिर गंभीर भाव से प्रताप की ओर देखा और कहा, जब राजकुमारी पानी में थी तो तुम वहाँ क्या कर रहे थे? राजकुमारी तुम्हारी वजह से पानी में गिरी है। बोलो। राजकुमार की ये बात सुनते ही प्रताप ने उनकी ओर देखा और वो धीमे स्वर में बोला, माफ़ करिए, लेकिन प्रताप आगे कुछ कहता, इससे पहले ही रूपमती ने बीच में उसकी बात काटते हुए राजकुमार से कहा, इसमें प्रताप की कोई गलती नहीं है। मेरा पैर पानी के पास फिसल गया था और और प्रताप ने तो मेरी जान बचाई है। उन्होंने ही मुझे पानी से बाहर निकाला था। राजकुमार ने रूपमती का जवाब सुनकर अपने दांत कस लिए। फिर एक लंबी सांस भरते हुए वो प्रताप को घूरने लगे और बोले, मैं आशा करता हूँ कि यही सच है, क्योंकि अगर मुझे ये पता चला कि बात कुछ और है तो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। ये कहकर राजकुमार अपने दोनों हाथ अपनी पीठ के पीछे बांधते हुए वहाँ से चले गए। अब रूपमती के कमरे में कुछ दासियाँ और प्रताप खड़े थे। प्रताप रूपमती से थोड़ी ही दूर था और उन्हें प्यार से देख रहा था। कुछ कहने के लिए प्रताप ने अपना मुँह खोला ही था कि रूपमती ने आवाज़ तेज करते हुए कहा, कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दीजिए। ये सुनते ही रूपमती के कमरे में खड़ी दासियाँ बिना कुछ बोले कमरे से बाहर चली गई। प्रताप रूपमती के थोड़ी और करीब आ गया और बोला, आपने सच क्यों नहीं बताया राजकुमारी? राजकुमारी ने ये बात सुनकर तुरंत कुछ नहीं कहा। वो हल्के से अपनी नज़रें झुकाकर बोली, सच ही तो कहा, आपने ही तो मुझे बचाया था, क्या ये सच नहीं? रूपमती की बात सुनकर प्रताप हल्के से मुस्कुराया और फिर बोला, आप जानती हैं कि मैं इस बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। आपने राजकुमार से झूठ क्यों कहा कि आपका पैर फिसल गया था? मैं जानता हूँ कि इसके पीछे मेरी बहन मधु का हाथ है।
आखिरी के कुछ शब्द कहते हुए प्रताप की नज़रें ज़मीन की ओर चली गई। वो अपनी बहन की इन हरकतों से शर्मिंदा था। रूपमती ने ये सुनकर कहा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये कहकर रूपमती चुप हो गई और खिड़की के बाहर देखने लगी। प्रताप ने हल्के कदम रखते हुए आगे पीछे चलना शुरू किया और फिर वो अचानक से बोला, राजकुमारी मधु अपनी गलती के लिए आपसे ज़रूर माफ़ी मांगेंगी। मैं उसे अभी आपके पास लेकर आता हूँ। प्रताप अब हड़बड़ाने लगा था। अचानक से रूपमती का ढला हुआ चेहरा देखकर उसे चिंता होने लगी थी, लेकिन रूपमती ने उसे मना कर दिया। आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैंने आपसे कहा ना, मधु ने मेरे साथ कुछ नहीं किया है। रूपमती ने यह बात थोड़ी गंभीरता के साथ कही थी, जिसे सुनकर प्रताप ने आगे कुछ नहीं कहा। वो कुछ देर ऐसे ही रूपमती को देखता रहा। रूपमती ने फिर अचानक से उठने की कोशिश की। पानी में धक्का देने की वजह से रूपमती की पीठ पर भी हल्की चोट आई थी, जिसकी वजह से उसे उठने और बैठने में भी तकलीफ़ हो रही थी। रूपमती को इस तरह दर्द में देखते ही प्रताप ने उसका हाथ थाम लिया और दूसरा हाथ उसकी पीठ पर आराम से रखते हुए उसे बैठने में मदद करने लगा। जैसे ही रूपमती बैठी और उसके शरीर का दर्द थोड़ा कम हुआ, उसने प्रताप की आँखों में देखा। प्रताप उसका हाथ पकड़कर उसके चेहरे के करीब आ गया था। प्रताप और रूपमती एक दूसरे की आँखों में देख रहे थे। रूपमती अभी भी अपनी भावनाओं को लेकर सोच में थी। कुछ सोचते हुए धीरे धीरे वो और प्रताप अपने आप ही एक दूसरे से दूर हो गए। प्रताप ने अपने दोनों हाथ पीछे मोड़े और वहाँ से जाते हुए कहा, बाहर सब मेरी राह देख रहे होंगे। अब मैं विदा लेता हूँ राजकुमारी। राजकुमारी की आँखें प्रताप को एक टक देख रही थी। कुछ सोचते हुए रूपमती ने कहा, सुनिए। प्रताप ये सुनते ही उसी जगह रुक गया। रूपमती ने आगे कहा, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ? प्रताप हल्के से मुस्कुराया और बोला, हाँ, बेशक, कहिए। रूपमती आगे बोली, आप कल महल क्यों आए थे? क्या राजकुमार यशवर्धन ने आपसे कुछ कहा है? ये सुनकर प्रताप के चेहरे के भाव बदल गए। वो काफ़ी देर तक कुछ नहीं बोला और फिर उसने हल्के स्वर में कहा, नहीं, वो बात सिर्फ़ मेरे बारे में थी। शायद कभी हमें फिर से अकेले रात बिताने का मौका मिले तो मैं आपको बताऊँगा। मैं अभी के लिए चलता हूँ। ये कहकर प्रताप वहाँ से चला गया। रूपमती को उसकी बात कुछ समझ नहीं आई। वो काफ़ी देर तक ये सोचती रही। आखिर ऐसा क्या था जिसके बारे में पहले राजकुमार और अब प्रताप भी बात नहीं कर रहे थे? प्रताप के जाते ही दासियाँ वापस अंदर आ गई और रूपमती की सेवा में लग गई। बाहर राजकुमार वापस उन सब लोगों के बीच पहुँच गए थे। मधु के पिता के जन्मदिन का उत्सव शुरू हो गया था। अब मधु के माता पिता सबसे मिलने लगे थे। लाइन से उनके लिए तोहफे उस बड़े से कमरे के कोने में लगे हुए थे।
इन सब के बीच मधु अपनी खास दासी के साथ अपने कमरे के कोने में उल्टी कर रही थी। उस दासी के पास एक ऐसी दवा थी जिससे मधु का ये नशा जल्दी उतर सकता था। उस दवा को खिलाते ही उसका असर शुरू हो गया था और उल्टी करते ही मधु का सारा नशा उतरने लगा था। दासी ने उसके तुरंत बाद मधु को नए कपड़े और उसके चेहरे का रंग और रूप भी पहले जैसा कर दिया था। वो दासी मधु के साथ सालों से थी। वो मधु की न सिर्फ़ बचपन से देखभाल करती आई थी, बल्कि मधु के हाव भाव भी उसी की वजह से इतने घमंडी थी। वो खुद को सबसे खूबसूरत औरत मानती थी। उस दासी ने मधु के बालों को ठीक करते हुए उसकी झलक शीशे में देखी और कहा, हाय भगवान, किसी की नज़र ना लगे मेरी खूबसूरत राजकुमारी को। मधु के चेहरे पर हल्की थकान थी। उसने खुद की ओर देखा तो वो हल्के से मुस्कुराई। दासी ने उसके गाल को प्यार से छुआ और वो आगे बोली, चलिए, अब जल्दी से राजकुमार को जाकर अपनी खूबसूरती दिखाई। वैसे भी वो राजकुमारी रूपमती कक्ष में आराम कर रही है। ये सोचते ही मधु के चेहरे पर एक खतरनाक मुस्कान आ गई। उसने खुद को शीशे में देखा और अपने बालों की लट को आँखों पर लाते हुए बोली, राजकुमारी रूपमती चाहे कितनी भी कोशिश करे, मैं राजकुमार को ये महसूस करवा कर रहूँगी कि उनसे गलती हो गई। ये कहते ही मधु अपनी जगह से उठी और बाहर चली गई। दासी के चेहरे पर एक मुस्कान थी। वो उसी मुस्कान के साथ राजकुमारी के पीछे चली गई। बाहर बड़े आलीशान हॉल में जलती रोशनी के बीच कई सारे लोग खड़े थे। कुछ राजकुमारियाँ एक साथ खड़ी थी और कुछ राजकुमार यशवर्धन के साथ। आसपास लोगों के पास इस समय सिर्फ़ एक ही चीज़ पर बात करने का विषय था और वो विषय राजकुमारी रूपमती थी। हर कोई उनके अचानक से पानी में गिर जाने और फिर प्रताप और राजकुमार के उन्हें बचाने के बारे में बात कर रहे थे। प्रताप और रूपमती को लेकर पहले ही कुछ अफवाहें थी, जो अब लोगों को सच लगने लगी थी। मुझे तो लगता है कि राजकुमारी रूपमती और राजकुमार प्रताप के बीच ज़रूर कुछ ना कुछ चल रहा है। एक गोले के बीच में खड़ी औरत ने कहा, वो औरत पास ही के राज्य की राजकुमारी थी। उस समूह में और भी कुछ बड़े बड़े लोग थे, जो ये खबर सुनकर रूपमती की ज़िंदगी पर हंस रहे थे। हाँ सच कह रही हो तुम। आज भी कैसे पानी में डूबते हुए राजकुमारी रूपमती को उन्होंने बचाया है। लेकिन आपको लगता है कि राजकुमार यशवर्धन इसके बारे में जानते हैं? वहीं खड़ी एक और औरत ये बात बोली और फिर उन सब की नज़र उनसे थोड़ी ही दूर खड़े राजकुमार यशवर्धन पर चली गई। राजकुमार यशवर्धन इस समय शांत रहने की कोशिश कर रहे थे। वो बाहर से अपनी चिंता और प्रताप के लिए नफरत दिखाना नहीं चाहते थे। वो बस चाहते थे कि जल्दी से ये उत्सव खत्म हो जाए और वो वापस अपने राज्य लौट जाए। तभी मधु वहाँ आ गई और फिर से वहाँ खड़े सभी लोगों की नज़रें मधु की ओर चली गई। मधु को अपनी खूबसूरती पर कोई शक नहीं था। वो लोगों की नज़रों को अच्छी तरह पहचानती थी। इन्हीं नज़रों की वजह से उसके अंदर इतना घमंड आया था।
लेकिन आज मधु ने उन सब के बीच जाने के बाद अपने बारे में बात सुनने की जगह रूपमती को लेकर बात सुनी तो मधु का चेहरा बन गया। कई लोग ये तक बात कर रहे थे कि रूपमती मधु से ज़्यादा खूबसूरत है। हाँ मैं मानती हूँ कि राजकुमारी मधु बहुत सुंदर है, लेकिन राजकुमारी रूपमती कुछ अलग ही है। एक आदमियों के समूह के पास गुजरते हुए मधु ने सुना। ये सुनते ही मधु ने अपने दांतों को कस लिया। वो राजकुमार यशवर्धन के पास गई, जिनके साथ मधु के पिता पहले ही बात कर रहे थे। मधु ने अपने पिता के साथ खड़े होते ही राजकुमार से कहा, राजकुमार की जय हो। राजकुमार ने हल्की मुस्कान के साथ मधु को देखा। मधु ये देखते ही आगे बोली, मुझे बहुत बुरा लगा सुनकर कि राजकुमारी रूपमती के साथ क्या हुआ। राजकुमार ने ये सुनकर मधु की ओर देखा, लेकिन वो कुछ नहीं बोले। मधु आगे बोली, वैसे अब वो कैसी हैं? राजकुमार ने ये सुनकर कहा, वो अब ठीक है, बस आराम कर रही है। चलो ये तो अच्छा है। वैसे मुझे तो समझ नहीं आता कि बार बार राजकुमारी रूपमती के साथ क्या होता रहता है। कभी कभी लगता है कि सच में उनका यहाँ रहने का मन नहीं। ये कहते ही मधु ने राजकुमार को देखा और वो तुरंत बोली, ओह, मुझे माफ़ करना राजकुमार, मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। मैं तो बस यही कह रही थी, वैसे आपको बुरा ना लगे तो मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ राजकुमार। मधु के पिता कोई बहाना देकर वहाँ से चले गए। वो भी अपनी बेटी मधु और राजकुमार को साथ देखकर खुश थे। अगर उनका भी कोई सपना था तो यही था कि मधु की शादी सबसे बड़े राज्य के होने वाले राजा से तय हो जाए। हाँ कहिए राजकुमारी। राजकुमार यशवर्धन ने अपने हाथ में पकड़ी मदिरा को साइड में रखा और कहा, मधु ने अपनी बाल की उस लट को साइड किया और फिर वो राजकुमार की आँखों में प्यार से देखने लगी। वो पूरी कोशिश कर रही थी कि राजकुमार के किसी तरह से करीब आ जाए। फिर वो राजकुमार की ओर थोड़ा सा झुकते हुए बोली, माफ़ करना राजकुमार, मुझे ये कहना पड़ रहा है। आप सोच भी नहीं सकते कि मुझे कितना दुख हुआ ये सुनकर, लेकिन मैंने सुना है कि राजकुमारी रूपमती किसी और से प्यार करती और आपकी जगह वो उन्हीं से अपना विवाह रचाना चाहती। राजकुमार मधु की बात सुनकर हैरान थे। उन्हें समझ नहीं आया कि वो आगे क्या बोले। ठीक इसी समय हॉल में एक और इंसान आया, जिसके अंदर आते ही राजकुमार की नज़र मधु से हटकर उसकी ओर चली। मधु ने जैसे ही ये देखा, वो भी पलट कर देखने लगी। आखिर कौन आया था हॉल में? और क्या राजकुमार मधु की बात सुनकर रूपमती से कुछ कहेंगे? और क्या ये बात सच थी? जानने के लिए सुनते रहिए राजकुमारी रूपमती, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
एपिसोड 42 एक नया सच। राजकुमारी, आप यहाँ क्यों आ गई? आपकी तबीयत ठीक तो है ना? राजकुमार यशवर्धन ने रूपमती के पास आते हुए कहा। रूपमती पूरे आत्मविश्वास के साथ हॉल में चल रही थी। उसे लोगों की किसी भी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन राजकुमारी मधु की बात सुनते ही बोली हम्म लेकिन ये सब मेरे बारे में बताया किसने तुम्हें? मधु ये सब सुनते ही चौंक गई। उसे समझ नहीं आया कि राजकुमार के आगे अब वो रूपमती से क्या कहे। उसने हड़बड़ाती हुई आवाज़ में कहा, अरे राजकुमारी मैं आपके बारे में बात नहीं कर रही थी। लगता है आपने कुछ गलत सुन लिया। ये सुनकर रूपमती हंसने लगी। उसने एक पल के लिए मधु को ध्यान से देखा और फिर वो राजकुमार यशवर्धन को देखने लगी। बाकी की शाम उसने राजकुमार के पास ही गुजार ली। राजकुमारी मधु, जो इतनी मेहनत करके राजकुमार के पास पहुँची थी, उसे वहाँ से जाना पड़ा। वो दूर से खड़े होकर रूपमती को मन ही मन कोसने लगी। कुछ ही देर में जश्न खत्म हो गया। बाकियों के जाते समय ही रूपमती और राजकुमार भी उनके महल से बाहर आ गए और अपने रथ में बैठने लगे। राजकुमारी ने जैसे ही अपना पैर रथ पर रखा, राजकुमार ने अपना हाथ आगे बढ़ाकर उनके रथ में चढ़ने में मदद करनी चाहिए। अपने नजरें उठाकर रूपमती ने उनका हाथ पकड़े बिना ही अपना कदम ऊपर रख लिया और वो रथ के अंदर आकर बैठ गई। राजकुमार जैसे ही रथ में बैठे, रूपमती खिड़की के बाहर देखने लगी। राजकुमार को समझ नहीं आ रहा था कि वो इस तरह का व्यवहार क्यों कर रही थी। रथ को चले अब कुछ देर हो गई थी। राजकुमारी ने एक बार भी राजकुमार की ओर नहीं देखा था। झटका आने पर जैसे हर बार की तरह रूपमती राजकुमार के कंधों की ओर गिरती। उसने आज रथ के एक कोने को इतनी कसकर पकड़ा हुआ था कि वे अपनी जगह से हिली भी नहीं थी। ये देखते ही राजकुमार ने कहा, राजकुमारी, क्या आप मुझसे नाराज़ हैं? राजकुमार को समझ नहीं आ रहा था कि उनसे कौन सी गलती हो गई थी कि रूपमती उनकी बातों का जवाब नहीं दे रही थी और इस तरह का रूखा व्यवहार कर रही थी। रूपमती ने उनकी ओर नहीं देखा और ना ही कोई जवाब दिया। वो अभी भी खिड़की के बाहर देख रही थी। राजकुमार ने ये देखते ही एक बार फिर पूछा, राजकुमारी रूपमती, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। राजकुमार के साथ आज तक किसी ने इस तरह व्यवहार नहीं किया था। उनकी बात का उन्हें किसी ने जवाब ना दिया। ये सब उनके लिए काफ़ी नया था। रूपमती का मुँह मोड़ लेना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा था। रूपमती ने इस बात का जवाब देते हुए राजकुमार की ओर बिना देखे कहा, मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। ये सुनकर राजकुमार थोड़ा चौंक गए और तुरंत बोले।
आप ये कैसे कह सकती हैं? आपने मुझसे झूठ कहा। एक राजकुमार होकर आपने मुझसे झूठ कहा। रूपमती ने बीच में उनकी बात काटते हुए कहा, राजकुमार के लिए ये बात काफ़ी नई थी। उन्होंने रूपमती की खूबसूरत आँखों की ओर देखा, जो कि अब झुक सी गई थी। राजकुमार आगे कुछ कहता उससे पहले रूपमती अपनी नखरों की पोटली खोलते हुए आगे बोली, आपने कहा था कि मुझे महल से चले जाना चाहिए। कि आप महाराज से बात कर लेंगे? तो फिर आज मैं इन सब लोगों के बीच आपकी राजकुमारी बनकर क्यों गई? मुझे तो समझ नहीं आता कि आपने मुझे चुना ही क्यों है। राजकुमारी मधु कितनी खूबसूरत है और आपके साथ रहना भी चाहती हैं, तो फिर आपने उन्हें क्यों नहीं चुना? रूपमती ने एक साथ राजकुमार के आगे दो तीन बातें रख दी थी। राजकुमार ये सुनते ही हंसने लगा और फिर एक लंबी आह भरते हुए उसने रूपमती की आँखों में देखा। रूपमती मुँह मोड़कर बैठी थी। राजकुमार ने सबसे पहले प्यार से उसका चेहरा अपनी ओर घुमा दिया और फिर वो रूपमती की आँखों में प्यार से देखते हुए बोला, चाहे कोई कितना भी खूबसूरत हो, मेरे लिए आपसे ज़्यादा खूबसूरत कोई नहीं है। रूपमती राजकुमार की आँखों में दो पल के लिए जैसे थम गई थी। उसके लिए सब कुछ रुक सा गया था। तभी राजकुमार आगे बोले, और रही बात झूठ बोलने की, तो मैंने सोचा जब तक महाराज हमारे लिए कोई और राजकुमारी देखते हैं, तब तक के लिए आपके खिलाफ प्रजा में बात ना हो, इसलिए आपका मेरे साथ दिखना ज़रूरी था। अब जन्मदिन पर जाने का मन तो आप ही का था ना? रूपमती ने जैसे ही ये बात सुनी, उसने झटके से अपना चेहरा फिर से पलट लिया। वो दोबारा खिड़की के बाहर देखने लगी और सोचने लगी कि कैसे हर बात पर एक औरत ही होती है जिसके खिलाफ बातें होती हैं। कोई कभी एक आदमी या एक राजकुमार पर सवाल क्यों नहीं करता? लेकिन इन सवालों का जवाब न सिर्फ़ रूपमती बल्कि किसी के पास नहीं था। सालों से चली आ रही औरतों की ज़िंदगी अभी तक वैसी ही थी। इनमें से कुछ थे जो अलग जीने की चाह में अपनी ज़िंदगी बदलने की राह पकड़ लेते थे। उन्हीं में से एक थी राजकुमारी रूपमती। इन सवालों के बीच एक और सवाल था जो राजकुमारी को खटक रहा था। वो बार बार यही सोच रही थी कि प्रताप उससे क्या छुपा रहा था। क्या उसे खुद ये बात राजकुमार से पूछनी चाहिए थी? महल पहुँचते ही राजकुमारी तुरंत अपने कक्ष की ओर चली गई। राजकुमार भी अपने कक्ष में जाकर आराम करने लगा। जब कुछ सिपाही कक्ष के दरवाजे के पास आए और बोले, महारानी साहिबा हाजिर हों। राजकुमार की माँ महारानी अंदर आई और उनसे मिलने लगी। वो जानना चाहती थी कि राजकुमार की बात मधु से हुई थी कि नहीं। अब क्योंकि राजकुमारी रूपमती को जल्द ही राजकुमार भेजने वाले थे, तो उनके लिए नई राजकुमारी ढूंढना भी ज़रूरी था।
माँ, प्रणाम। कैसी हो आप? राजकुमार अपनी जगह से उठकर अपनी माँ के पैर छूते हुए बोला। महारानी ने उसे आशीर्वाद दिया और फिर वे राजकुमार के आलीशान कमरे के बिस्तर के कोने पर बैठ गई और बोली, मैं ठीक हूँ, लेकिन तुम मुझे पहले ये बताओ कि कैसा रहा मधु के पिता का जन्मदिन का जश्न? वहाँ किसी तरह की तकलीफ़ तो नहीं हुई ना? महारानी की आँखें चमक रही थी। राजकुमार भी आराम से उनके बगल में बैठे और कुछ सोचते हुए बोले, हाँ, सब अच्छा था। बस राजकुमारी रूपमती, राजकुमार आगे कुछ कहता, उससे पहले ही महारानी ने उसे बीच में काटते हुए कहा, मैं राजकुमारी रूपमती के बारे में कुछ नहीं सुनना चाहती। मुझे तो ये समझ नहीं आया कि तुम उन्हें अपने साथ क्यों लेकर गए। जब रिश्ता खत्म करना ही है तो फिर ये सब क्या है? राजकुमार इस बात का जवाब देने से पहले कुछ देर के लिए शांत हो गए। वो कुछ बोलने ही लगा कि महारानी आगे बोली अच्छा ये सब छोड़ो, मुझे ये बताओ कि राजकुमारी मधु से तुम्हारी बात हुई कि नहीं? राजकुमार ने इस बात को बिना सोचे बड़े ही साधारण में कहा, हाँ, वो आई थी कुछ देर के लिए। महारानी ये सुनते ही तुरंत बोली, राजकुमारी मधु बहुत खूबसूरत है ना, तुम्हें कैसी लगी? राजकुमार ने अपनी नज़रें मोड़ ली और वो बोला, माँ, मुझे कैसी लगी उस बात से क्या फ़र्क पड़ता है? आप ये सवाल क्यों पूछ रही हैं? ये सुनते ही महारानी बोली, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि तुम अपने विवाह के लिए एक सही चुनाव करो। एक बार गलती हो गई, लेकिन बार बार वो चीज़ मैं तुम्हें दोहराने नहीं दूँगी। मेरी मानो तो राजकुमारी मधु एक अच्छी लड़की है और तुम्हें उन्हीं को चुनना चाहिए। राजकुमार मन ही मन राजकुमारी मधु की सारी चालाकियाँ जानते थे। उन्होंने आज ही राजकुमारी मधु को नशे की हालत में देखा था, लेकिन वो अपनी माँ के आगे कुछ नहीं बोले। राजकुमार ने तुरंत ही विषय बदलते हुए कहा, अच्छा माँ, ठीक है, ये सब बात की बात है, जब विवाह का समय आएगा तब देख लेंगे। राजकुमार ये बात दिल पर पत्थर रखकर कह रहा था। वो जानता था कि वो अभी भी अपने दिल से रूपमती को नहीं निकाल पाया था, हालाँकि उसने उन्हें जाने के लिए कह दिया था, लेकिन रूपमती का महल छोड़कर चले जाने के ख्याल से भी राजकुमार का दिल दुखने लगा था। अपनी माँ से कुछ देर इसी तरह की बातें करने के बाद वो राजकुमार को आराम करने के लिए अकेला छोड़कर चली गई। उनके जाते ही राजकुमार अपने बिस्तर पर लेटा और छत की ओर देखने लगा। उनके दिमाग में आज हुए सारे किस्से चल रहे थे। ना चाहते हुए भी उन्हें प्रताप और रूपमती साथ में नज़र आ रहे थे। वो इस बात तक पर गुस्सा थे कि रूपमती को बचाने के लिए पहले वहाँ प्रताप कैसे आ गया था। वो रूपमती को खुद पानी से निकालना चाहते थे।
तभी इन सब के बीच राजकुमार को मधु की कहीं बात याद आने लगी। वो सोचने लगे कि कहीं वो बात सच तो नहीं, जिस तरह से रूपमती आज जन्मदिन पर आना चाहती थी, कहीं ये सब प्रताप की वजह से ही तो नहीं था। कहीं रूपमती प्रताप से तो प्रेम नहीं करती थी। इस ख्याल के मन में आते ही राजकुमार अपनी जगह से उठ गए और गुस्सा उनकी आँखों में आकर जैसे जलने लगा। रूपमती को अपने अलावा किसी के साथ भी देखने का ख्याल से राजकुमार को तकलीफ़ होती थी, लेकिन प्रताप उसके बारे में कुछ ऐसी बातें थी जिन्हें लेकर राजकुमार रूपमती को उसके साथ किसी भी हालत में नहीं देखना चाहते थे। एक तरफ़ राजकुमार के अंदर प्रताप को लेकर गुस्सा उमड़ रहा था और वहीं दूसरी तरफ़ महल के एक खूबसूरत कमरे में एक दासी एक राजकुमारी को जश्न में हुई सारी खबर टुकड़ों में सुना रही थी। ये राजकुमारी रोहिणी थी, जो कि राजकुमार यशवर्धन की मुँह बोली बहन थी। क्या राजकुमारी रूपमती और राजकुमार प्रताप एक साथ थे? रोहिणी ने बड़ी हैरानी के साथ पूछा। ये सुनते ही वो दासी अपनी बड़ी आँखों से आगे की बात बताते हुए बोली, हाँ बेशक, उन्हें पानी से निकालने वाले राजकुमार प्रताप ही थे। मैंने अपनी इन दोनों बड़ी बड़ी आँखों से देखा था कि कैसे उन्होंने डूबते हुए राजकुमारी रूपमती को अपनी बाहों में उठाया और पानी से बाहर ले गए। ये कहते ही दासी रोहिणी के पास आई और आसपास देखते हुए खुसफुसाते हुए बोली, यहाँ तक कि उन्होंने उनके मुँह से पानी निकालने की कोशिश भी की थी। ये सुनते ही रोहिणी का गुस्सा पार हो गया। उसने गुस्से से दासी की ओर देखा और वो उसे डांटते हुए बोली, ये क्या बकवास कर रही हो तुम? राजकुमार प्रताप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते। दासी ये सुनते ही थोड़ा सहम कर पीछे हट गई और अपना मुँह मोड़ते हुए बोली, मैं तो कह रही हूँ कि मैंने ये सब अपनी इन बड़ी बड़ी आँखों से देखा है। अब आप उन्हें मानना चाहें या नहीं, ये तो आपका मन है। रोहिणी की ये दासी बड़ी खास थी। सालों से साथ रहने पर यह भी मोहिनी के लिए महल में चल रही सारी बातें पता करके आती थी और मोहिनी को सुनाती थी। कुछ दिनों से उसने राजकुमारी रूपमती और प्रताप को लेकर बातें सुनाना शुरू कर दिया था। बातों से रोहिणी को लगने लगा था कि प्रताप और रूपमती एक दूसरे के काफ़ी करीब आने लगे थे। इस ख्याल को सोचते ही रोहिणी ने अपनी मुट्ठी कस ली और उसकी आँखें अपने आप भर आई। दासी के आगे ना रोने के लिए वो कठोर भाव में बोली, मुझे अकेला छोड़ दो। ये सुनते ही कमरे में मौजूद सारी दासियाँ बाहर चली गई। उनके जाते ही रोहिणी ने अपना मुँह झुका लिया और वो फूट फूट कर रोने लगी। उसकी आँखों का काजल उसके पूरे चेहरे तक फैल गया। अपने आंसुओं को पोंछते हुए वो आगे बोली, प्रताप, तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? आखिर क्या कहानी थी रोहिणी और प्रताप की? क्या वो किसी जमाने में एक दूसरे के साथ थे? जानने के लिए सुनते रहिए। Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
एपिसोड 43 तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मुझे लगता है राजकुमारी कि आपको राजकुमारी रूपमती से जाकर बात करनी चाहिए, दासी ने रोहिणी से कहा। मधु के पिता के जन्मदिन के उत्सव से आए सबको एक रात बीत चुकी थी। पिछली रात रोहिणी ने दासी के मुँह से जो कुछ सुना था, उससे वो काफ़ी परेशान हो गई थी। अगली सुबह भी जब रोहिणी के चेहरे पर कोई मुस्कान नहीं आई तो उसकी दासी ने उसे रूपमती से बात करने को कहा। रोहिणी आराम से एक तरफ़ पैर करके लेटी हुई थी और दासी उसके पैरों को आराम से दबा रही थी। आप उन्हें बता क्यों नहीं देती कि राजकुमार प्रताप के साथ आपका रिश्ता है? दासी ने थोड़ा हिचकिचाते हुए आगे कहा। ये शब्द सुनते ही रोहिणी की आँखें, जो कि दीवार की तरफ़ थी, अचानक से उस दासी की ओर चली गई। उसने तुरंत अपने पैर से ही दासी को रुक जाने का इशारा किया और फिर वो गुस्से में उसकी ओर देखते हुए बोली, अपनी औकात मत भूलो, तुम एक दासी हो, समझी? कौन हो तुम? बोलो। रोहिणी की आवाज़ तेज हो गई थी और वो अपनी तीखी आँखों से दासी की तरफ़ देख रही थी। दासी ने अपनी नज़रें झुकाई और अपने हाथ रोहिणी के पैर से दूर कर दिए। फिर वो बहुत दबी हुई आवाज़ में बोली, एक दासी। हाँ, सिर्फ़ एक दासी। तुम मुझे नहीं बता सकती कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। तुमसे दो पल बात क्या कर लो, तुम तो सर पर चढ़ने लगती हो। राजकुमारी रोहिणी ने आगे कहा और अपना मुँह फेर लिया। मुँह फेरते ही एक बार फिर उसको अपने मन में प्रताप और रूपमती नज़र आए और इस ख्याल से रोहिणी की आँखें भर आई। तुरंत अपनी आँखों से टपका आँसू पोंछते ही उसने अपनी दासी की ओर देखा, जो कि अभी भी वहीं खड़ी थी, और वो तेज आवाज़ में बोली, अपनी शक्ल मत दिखाओ मुझे, जाओ यहाँ से अभी के अभी। दासी घबराती हुई ये बात सुनकर कमरे से बाहर निकल आई। जैसे ही वो बाहर निकलने लगी, वो तुरंत हैरानी के साथ रुक गई। उसके चेहरे के भाव बदल गए और तुरंत अपनी आँखें झुकाते हुए वो बोली, राजकुमार की जय हो। दासी का दिल जोरों से धड़क रहा था। राजकुमार अंदर से आई रोहिणी के चीखने की आवाज़ पहले ही सुन चुका था। जब उसने दासी की शक्ल देखी तो वो समझ गया कि रोहिणी गुस्से में थी। दासी को कोई जवाब दिए बिना ही राजकुमार अंदर दाखिल हो गए। रोहिणी खिड़की के बाहर देख रही थी। राजकुमार अंदर आए और रोहिणी का नाम लेते हुए बोले, रोहिणी, सब ठीक है ना? रोहिणी ने तुरंत अपने आँसू पोछे और फिर वो हल्की मुस्कान के साथ राजकुमार को देखते हुए बोली, यशवर्धन, अरे तुम, तुमने बताया नहीं कि तुम आ रहे हो? मैं अपनी हालत थोड़ी ठीक कर लेती। रोहिणी और यशवर्धन बचपन से साथ थे, इसलिए बाकियों की तरह रोहिणी यशवर्धन को राजकुमार नहीं, बल्कि नाम से बुलाती थी और यशवर्धन भी रोहिणी को उसी तरह पुकारता था। ये कहकर रोहिणी ने अपने बालों को ठीक किया और अपनी शक्ल शीशे में देखते हुए वो यशवर्धन के पास आई और बोली, आओ, बैठ जाओ, सब ठीक तो है ना? राजकुमार यशवर्धन रोहिणी का हर एक कदम ध्यान से देख रहा था। वो जानता था कि रोहिणी परेशान थी। वो उसकी शक्ल देखकर ये भी समझ गया था कि शायद वो प्रताप और रूपमती के बारे में सुन चुकी थी। रोहिणी इधर से उधर सामान ठीक करने में लगी थी और चलते फिरते यही कह रही थी कि उसकी दासियाँ ढंग से काम नहीं करती। कमरे की हर एक चीज साफ सुथरी थी और साथ ही साथ जगह पर भी थी, लेकिन फिर भी उन सबको छेड़ते हुए रोहिणी हड़बड़ाते हुए बात बदलने की कोशिश कर रही थी। यशवर्धन ने ये देखते ही रोहिणी का हाथ पकड़ लिया और कहा, रोहिणी शांत हो जाओ। ये कहते ही यशवर्धन उसका हाथ पकड़कर उसे बैठाने लगा। बैठते हुए रोहिणी ने फिर से अपने आंसुओं से भरी आँखों को मुँह फेरते हुए राजकुमार यशवर्धन से छुपा लिया। यशवर्धन ने उसका चेहरा अपनी ओर करते हुए कहा, अब बताओ क्या हुआ है? मुझे एकदम सच सुनना है रोहिणी। रोहिणी ने एक लंबी आह भरी और अपनी आँखों को बंद कर लिया। अचानक से उसकी एक आँख से आँसू गाल से फिसलते हुए नीचे चला गया। यशवर्धन ने वो आँसू पोछा और कहा, तुम्हें जितना रोना है रो लो रोहिणी, मन हल्का कर लो, मैं हूँ ना यहाँ पर। ये सुनते ही रोहिणी ने रोना शुरू कर दिया। यशवर्धन उसके बगल में बैठकर काफी देर तक उसे देखता रहा। अपना अच्छे से मन हल्का करने के बाद सिसकती हुई रोहिणी बोली, ये सब सच है क्या भाई? क्या प्रताप और रूपमती के बीच? रोहिणी इसके आगे यशवर्धन से कुछ कह नहीं पाई। राजकुमार भी समझ चुका था कि रोहिणी का इशारा किस तरफ था। राजकुमार ने रोहिणी की ओर देखा और बोला, मैं अभी पूरी बात नहीं जानता, सिर्फ इतना जानता हूँ कि प्रताप और रूपमती के बीच अच्छी दोस्ती है। राजकुमार आगे कुछ कह पाता उससे पहले ही रोहिणी बोली, लेकिन भाई, राजकुमारी रूपमती का आपसे विवाह होने वाला था, आखिर क्या तकलीफ है उन्हें? वो विवाह से पहले ये सब, क्या उन्हें मालूम नहीं है कि कितनी अफवाहें फैल रही हैं उन्हें लेकर? तुमने कुछ नहीं कहा यशवर्धन। राजकुमार ये बात सुनकर चुप था। वो नहीं जानता था कि वो क्या कहे। रूपमती के खुले ख्यालातों की वजह से प्रजा में कई लोग उसके खिलाफ हो गए थे। एक लंबी सांस छोड़ते हुए राजकुमार ने कहा, मैं बात करूँगा रूपमती से, तुम चिंता मत करो, तुम बस अपना ख्याल रखो, तबीयत ठीक है अब तुम्हारी? ये कहकर राजकुमार की नज़र रोहिणी के पेट की तरफ़ गई। ये देखते ही तुरंत रोहिणी ने अपना पेट ढक लिया और वो अपनी जगह से उठते हुए कमरे के कोने में चली गई और बोली, हाँ, अब मैं ठीक हूँ और और बेहतर ये होगा कि राजकुमारी रूपमती से मैं बात करूँ। शायद सामने से बात करके मैं उन्हें ज़्यादा अच्छे से समझा पाऊँ। लेकिन राजकुमार ने कुछ कहना चाहा, लेकिन रोहिणी ने उसकी ओर देखा और कहा, मैं संभाल लूँगी यशवर्धन, तुम चिंता मत करो। रोहिणी की ये बात सुनकर यशवर्धन ने कुछ सोचा और बोला, ठीक है, लेकिन रोहिणी ज़्यादा मत चिल्लाना। राजकुमारी रूपमती बस थोड़ा अलग है बाकियों से, लेकिन दिल की बुरी नहीं है। रोहिणी ने ये शब्द सुनते ही राजकुमार की ओर हैरानी से देखा। उसने आज से पहले राजकुमार के दिल में किसी और के लिए इस तरह की चिंता नहीं देखी थी और यहाँ पर बात रोहिणी की थी, फिर भी राजकुमार को इतनी चिंता करते देख रोहिणी हैरान थी। रोहिणी ने इस बात पर कुछ नहीं कहा और थोड़ी देर में राजकुमार भी वहाँ से चले गए। राजकुमार के वहाँ से जाने के बाद रोहिणी ने अपनी दासी को अंदर बुलाया और वो तैयार होने लगी। कुछ घंटों बाद जब दासी उसके बालों को ठीक कर रही थी तो वो बोली, राजकुमारी रूपमती को पैगाम भिजवा दो कि मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। जी राजकुमारी, ये कहकर दासी वहाँ से चली गई। रोहिणी ने खुद की शक्ल आईने में देखी और अपने पेट पर हाथ रखते हुए उसने अपने आंखें झुका ली। कुछ तो था रोहिणी के बारे में जो वो सबसे छुपाने की कोशिश कर रही थी। खुले बगीचे में रूपमती अपनी एक दासी के साथ घूम रही थी। कल रात जो कुछ भी हुआ था उसके बारे में सोचते हुए रूपमती अब बस इंतज़ार कर रही थी कि कब राजकुमार का पैगाम आएगा और वो कब यहाँ से निकल पाएगी। रूपमती एक छोटे से पानी के तालाब के पास पहुंचकर वहाँ मौजूद बतखों को उनका दाना देने लगी। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान थी। रूपमती बचपन से ही छोटे मासूम जानवरों को अपने सबसे करीब समझती थी। उनको खाना खिलाकर और उनके करीब रहने से रूपमती के दिल को जैसे आराम पहुँचता था। वो कई बार ये सोचती थी कि काश वो भी उन्हीं के जैसी एक प्यारी नन्ही जानवर होती, शायद कोई तितली या फिर कोई चिड़िया, तो वो भी हवा में खुला घूम पाती बिना किसी रोक टोक। रूपमती अभी दाना डाल रही थी कि अचानक एक सिपाही आया और उसने रूपमती की ओर देखते हुए कहा, राजकुमारी, आपसे राजकुमारी रोहिणी मिलना चाहती है। राजकुमारी रोहिणी? रूपमती ने अभी तक राजकुमारी रोहिणी का सिर्फ़ नाम ही सुना था। ना तो वो उनसे कभी मिली थी और ना ही वो ये जानती थी कि वो रूपमती से क्यों मिलने आ रही थी। रूपमती ने आराम से बतख को खाना दिया और फिर वो बोली, ठीक है। ये सुनकर सिपाही वहाँ से चला गया। रूपमती ने अपनी दासी की ओर देखा और कहा, राजकुमारी रोहिणी कौन है? दासी ने धीमी आवाज़ में रूपमती से कहा, राजकुमारी रोहिणी राजकुमार की मुंह बोली बहन है, वो दोनों सबसे करीबी हैं।
दासी आगे कुछ कहती उससे पहले रूपमती बोली, राजकुमारी रोहिणी ने अभी तक शादी नहीं की? नहीं, उनके लिए कई रिश्ते आए, लेकिन उन्होंने किसी से भी शादी करने से इनकार कर दिया। लोगों का मानना है कि वो किसी और राजकुमार से प्यार करती हैं। किससे? रूपमती ने पूछा, लेकिन दासी के पास इसका कोई जवाब नहीं था। वो भी बस रूपमती को सुनी हुई खबर बता रही थी। अब उसमें से कितना सच था और कितना नहीं, ये बात कोई नहीं जानता था। रूपमती ने सामने एक खूबसूरत फूलों के पेड़ को देखा और कुछ सोचते हुए वो उसकी ओर बढ़ गई। रूपमती ने अभी इस पेड़ से फूल को तोड़ा ही था कि पीछे से उसे एक औरत की आवाज़ आई। ये हमारा सबसे मनपसंद पेड़ है। रूपमती ने मुड़कर देखा तो वो औरत बोली, आपसे मिलकर खुशी हुई राजकुमारी रूपमती। रूपमती ने भी अपने हाथ जोड़कर उन्हें प्रणाम किया और कहा, मुझे भी, आप ही हैं राजकुमारी रोहिणी। जी, राजकुमारी रोहिणी ने कहा और फिर वो रूपमती के हाथ में पकड़े उस फूल को देखने लगी और आगे बोली, आप जानती हैं कि इस पेड़ के फूलों को अगर कोई तोड़ने की कोशिश भी करता है तो हमें बहुत तकलीफ़ होती है। यहाँ तक कि हम उसे सजा भी देते हैं। रूपमती ने ये सुनकर अपने हाथ में पकड़े फूल को देखा। वो आगे कुछ कहने ही वाली थी कि रोहिणी ने उसे बीच में काटते हुए कहा, महल में हर कोई जानता है कि खासकर इस पेड़ को छूना भी मना है। लेकिन आपने तो हमारा मनपसंद फूल तोड़कर अपने हाथ में ले लिया। लोगों की चीज़ों को अपना बनाना इतना पसंद है आपको? रूपमती हैरान थी। उसने नहीं सोचा था कि आते ही रोहिणी इतनी छोटी सी बात पर उसे इतना कुछ सुनाने लगेगी। रूपमती ने तुरंत कहा, माफ़ करिएगा राजकुमारी, लेकिन मुझे नहीं पता कि ऐसी कोई बात है, वरना मैं ऐसा कभी। रूपमती आगे कुछ कहती, उससे पहले ही गंभीर भाव के साथ रोहिणी बोली, आपको कुछ पता ही तो नहीं है, यही तो आपकी गलती। बेहतर यही होगा कि मुझसे और मेरी पसंद की चीज़ों से आप दूरी बनाकर रखें। शायद राजकुमार यशवर्धन को कोई तकलीफ़ ना हो, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा है। रूपमती समझ नहीं पा रही थी कि रोहिणी का इशारा सिर्फ़ फूल के लिए नहीं था, बल्कि प्रताप के लिए भी था। रूपमती ने उसी भाव के साथ रोहिणी को देखा और कहा, आप किस बारे में मुझसे बात कर रही हैं? मैं समझ नहीं पा रही हूँ। माना मैंने एक फूल तोड़ा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे कुछ भी सुनाने लग जाएँगी। रूपमती ने जिस तरह से रोहिणी की बात सुनने से इनकार किया था, वो देखते ही रोहिणी तुरंत बोली तो यशवर्धन सही कह रहे थे, आप सच में बाकियों से अलग हैं। मेरी बात को दोहराते हुए मेरे आगे रखने की हिम्मत कर रही हो। आपको क्या लगता है, आप हो कौन?
रूपमती ये शब्द सुनकर चौंक गई थी। उसके चेहरे पर गुस्सा साफ़ नज़र आ रहा था। उसने रोहिणी की ओर देखा और कुछ कहने के लिए अपना मुँह खोल लिया। लेकिन कुछ कहने की जगह अचानक से रूपमती ने रोहिणी को धक्का दिया और वो ज़मीन पर गिरी। आखिर इतना बड़ा कदम रूपमती ने क्या सोचकर उठाया था? जानने के लिए सुनते रहिए Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
मती।
एपिसोड 44 तीर का निशान। रोहिणी हैरान थी। रूपमती ने उसे धक्का देकर एक कोने की ओर धकेल दिया था। रोहिणी का गुस्सा अब बाहर आ चुका था, लेकिन वो जब तक कुछ समझती, जहाँ पर वो खड़ी थी, ठीक उसी जगह पर एक तीर का तेज निशाना दूर से आकर सीधा उसके मनपसंद पेड़ पर लग गया। उस तीर को वहाँ देखते ही रूपमती, जो कि खुद भी उस जगह से थोड़ा दूर हो गई थी, वो आगे आई और वो तीर जहाँ से आया था उस ओर भागने लगी। रूपमती को इस तरह खतरे की ओर भागते हुए देख रोहिणी तेज आवाज़ में बोली, राजकुमारी राजकुमारी रूपमती रुक जाइए। रूपमती जैसे ही उसकी ओर बढ़ने लगी, उसके साथ साथ वहाँ खड़े सिपाही भी काम पर लग गए। ये तीर उस बगीचे के सबसे पास वाले जंगल के एक कोने से आया था। रूपमती नहीं जानती थी कि ये उसे लगने वाला था या फिर रोहिणी को, लेकिन क्योंकि उसने सही समय उस आदमी को देख लिया था, जो निशाना ताने खड़ा था, वो रोहिणी और खुद को बचा पाई। लेकिन ऐसे आदमी को वहाँ से जाने देना एक बिल्कुल सही फैसला नहीं था। रूपमती बस उस आदमी को पकड़ने ही वाली थी कि वो अचानक से गायब हो गया। वो जंगल में ही अचानक से ऐसी जगह छुपा जहाँ पर रूपमती उसे देख ही नहीं पाई। रूपमती के साथ भाग रहे सिपाही हर तरफ़ उस आदमी को ढूँढने लगे। रूपमती ने कहा, मुझे यकीन है, वो यहीं कहीं होगा, आप लोग देखते रहिए। ये कहते हुए रूपमती खुद भी उस आदमी को ढूँढने लगी, लेकिन वहाँ पर उन लोगों को कोई नहीं मिला। ये बिल्कुल ऐसे था जैसे अचानक से ही वो आदमी हवा में कहीं गायब हो गया। कुछ देर बाद रूपमती वहाँ से बाहर आ गई। जब वो जंगल से बाहर निकली तो उसने देखा कि राजकुमार उस तरफ़ आ रहे थे। वो रूपमती के पास रुके और बोले, आप आप ठीक तो हो ना? रूपमती के माथे से पसीना छूट रहा था। उसके बाल भी भागने से बिखर से गए थे। वो अपने बालों की लट को कान के पीछे करते हुए बोली, मैं ठीक हूँ राजकुमार, लेकिन माफ़ करिएगा, वो आदमी हमें नहीं मिल पाया। मुझे यकीन था कि वो उसी तरफ़ भागा है। राजकुमार ने जैसे ही ये बात सुनी, उन्होंने बिना एक मिनट बर्बाद की सीधे रूपमती का हाथ थामा और उसके हाथ को चूम लिया और वो बोले, आज आपने मेरी बहन की जान बचाई, इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ। उस आदमी को हम ढूंढ लेंगे, लेकिन ज़रूरी बात यह है कि आप दोनों ठीक हैं।
ये कहते हुए राजकुमार ने रूपमती और रोहिणी को देखा। वहाँ से लौटने के बाद कब ये बात महल में हर तरफ़ फैल गई, ये बात कोई नहीं बता सकता था। राजा को ये बात खुद बताने के लिए राजकुमार उनके पास पहुँचे थे। राजकुमार जब अंदर गए तो कुछ दासियाँ उनके पैर और कंधे दबा रही थी। राजकुमार के आते ही उन्होंने अपनी दासियों को एक हाथ दिखाते हुए रुक जाने को कहा और फिर उसी हाथ को घुमा दिया। दासियाँ ये इशारा समझते ही कमरे से बाहर चली गई। राजकुमार के चेहरे पर चिंता तो थी, लेकिन आज पहली बार ऐसा हुआ था कि वो राजा को रूपमती के बारे में एक अच्छी खबर देने आया था। महाराज की जय हो, राजकुमार ने कहा। ये सुनते ही उसके पिता हल्के से हंसे और बोले, राजकुमार, आपसे कितनी बार कहा है कि आपको सलाम देने की ज़रूरत नहीं है। आइए बैठिए। मैं जानता हूँ कि आप मेरे पिता हैं, लेकिन आप पहले महाराज हैं। राजकुमार ने एक मुस्कान के साथ कहा और वो राजकुमार के सबसे पास वाली जगह पर जाकर बैठ गए। महाराज ने राजकुमार की ओर देखा और कहा, जो खबर आप देने आए हैं शायद वो मेरे पास पहले ही आ गई है। राजकुमार ने ये सुनते ही कहा, हाँ मैं जानता हूँ। राजकुमारी रूपमती ने आज रोहिणी की जान बचा ली। यहाँ तक कि वो खुद ही उस आदमी को पकड़ने उसके पीछे भागने लगी। मैंने आज तक किसी लड़की को ऐसा करते हुए नहीं देखा है। कुछ तो बात है उनमें। महाराज ये बात सिर्फ़ सुन रहा था। उन्होंने रूपमती की तारीफ़ करने की जगह सीधे कहा, और वो तीर? तुम्हें क्या लगता है कि ये किसका काम है? और हमारे महल की राजकुमारी पर कोई वार क्यों कर रहा है? ये बात सुनते ही राजकुमार भी गहरी सोच में चले गए और बोले, मैं भी ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने उस तीर को भी अच्छी तरह से देखा जो कि हमारे राज्य में आया। ये किसी अच्छे राज्य में बनाया गया, लेकिन हमारे राज्य में ऐसा कुछ नहीं मिलता। तो मुझे इस बात का तो यकीन है कि ये हमारी प्रजा में से कोई नहीं है, ये कोई बाहर वाला है। राजकुमार ने जब ये बात कही तो राजा अपनी दाढ़ी में हाथ फेरते हुए ध्यान से कुछ सोचने लगे। फिर वो एक लंबी आह भरते हुए बोले, और तुम्हें क्या लगता है, ये वार राजकुमारी रूपमती के लिए था या फिर रोहिणी? जहाँ तक कि कहानी राजकुमार ने रोहिणी और रूपमती से सुनी थी, उससे यही लग रहा था कि ये तीर राजकुमारी रोहिणी के लिए चलाया गया था। लेकिन राजकुमारी रोहिणी का कौन दुश्मन हो सकता था जो उनकी जान लेने की कोशिश करे? अगर ये तीर रूपमती की ओर चलाया जाता तो शायद राजकुमार समझते, लेकिन रोहिणी, ये बात उन्हें बहुत ज़्यादा खटकने लगी थी। महाराज ने कुछ सोचते हुए कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि ये तीर राजकुमारी रूपमती के लिए ही चलाया गया हो और रोहिणी बीच में आ गई हो? ऐसा हो तो सकता था, राजकुमार ने मन ही मन सोचा, लेकिन ऐसा असल में होना मुश्किल था। कुछ देर राजकुमार और महाराज की इस बारे में बात चली और अंत में यही फैसला हुआ कि जंगल की ओर उन्हें अपनी और सेना लगाने की ज़रूरत थी। वो आदमी कब आया और ऐसे कैसे गायब हो गया, ये सवाल उन दोनों के मन में था। सूरज ढल चुका था। रूपमती अपने कमरे में आराम कर रही थी, लेकिन बार बार करवट बदलते हुए भी उसे नींद नहीं आ रही थी। वो बार बार यही सोच रही थी कि आखिर वो तीर किसने चलाया था। जैसे ही वो सुबह जो कुछ हुआ उसके बारे में सोचती तो उसे अपने ख्यालों में राजकुमार उसका हाथ चूमते हुए भी नज़र आते। वो अपने हाथ की ओर देखती और फिर शांत हो जाती। आज तक रोहिणी को किसी ने इस तरह से नहीं चूमा था। वो शुरुआत से ही इन सब बातों का ध्यान रखती थी और किसी को भी अपने इतने करीब नहीं आने देती थी। कुछ सोचते हुए वो अपनी जगह से उठी और कोने में रखे पानी के जग से पानी पीने लगी। रूपमती पानी पीते ही खिड़की के पास आई और वहाँ पर खड़ी हो गई। आज बाहर ठंडी हवाएँ चल रही थी। रूपमती उन ठंडी हवाओं को अपने चेहरे पर महसूस करते ही ये सोचने लगी कि सर्दियों का मौसम आने लगा था। रूपमती को सर्दियाँ बहुत पसंद थी। उन्हीं ठंडी हवाओं को अपने चेहरे पर महसूस करते हुए रूपमती ने अपनी आँखें बंद कर ली। ठीक इसी समय उसके कक्ष में राजकुमार आ गए। उन्होंने रूपमती को खिड़की की ओर खड़े देखा और वो धीमे कदम रखते हुए उसके पास आ गए। रूपमती के बाल उन हवाओं से हल्के हल्के उड़ रहे थे और ढलते हुए सूरज की रोशनी रूपमती के चेहरे पर किसी प्यारे एहसास की तरह नज़र आ रही थी। राजकुमार ने जब उसे इस तरह देखा तो उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई। राजकुमार रूपमती से इतना प्यार करने लगेगा, उसने ये बात कभी नहीं सोची थी। वो हर कदम यही कोशिश करता था कि किसी तरह रूपमती रुक जाए और वापस लौटने की बात ना करे। राजकुमार उसके हवा में उड़ते बालों को ठीक करने ही लगा था कि अचानक से रूपमती ने अपनी आँखें खोल ली और राजकुमार को अपने करीब देखकर उसके मुँह से तेज चीख निकल गई। आह! रूपमती चिल्लाई और अपने चेहरे को ढकते हुए उसने अपने कदम पीछे ले लिए। उसके चिल्लाने पर कुछ दासियाँ अंदर आईं और फिर राजकुमार को वहाँ देखते ही उसी जगह पर ठहर गई। राजकुमार ने तुरंत उन दासियों को बाहर इंतज़ार करने को कहा और फिर वो रूपमती से बोली, राजकुमारी आप? वो आगे कुछ कह पाते उससे पहले ही रूपमती ने गुस्से से कहा, ये आप क्या कर रहे थे? क्या आप मेरी जान लेना चाहते हैं? इस तरह से मुझे डरा क्यों रहे हैं? रूपमती का दिल जोरों से धड़क रहा था और उसकी साँसें भी जैसे अचानक से तेज हो गई थी। अचानक से उस जगह पर राजकुमार को देखते ही वो घबरा गई थी। राजकुमार ने हल्के से हँसते हुए कहा, माफ़ करिएगा, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। मैं तो बस, आप तो बस क्या, मुझे डराने आए थे? रूपमती ने फिर से उनकी बात को काटते हुए कहा।
नहीं, आपसे बात करने आया था और आप कैसी हैं ये देखने आया था, राजकुमार बोले। रूपमती ने एक लंबी आह भरी और फिर वो अपने बालों को खुद ठीक करते हुए बोली, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर आपके सवाल जवाब हो गए हों तो मैं अब आराम करना चाहती हूँ। रूपमती ये कहते हुए अपने बिस्तर पर बैठ गई। राजकुमार ने उसकी ओर देखा और कहा, ठीक है, और मैं आपको एक और बात बताने आया था। ये सुनकर रूपमती ने उनकी ओर देखा। राजकुमार गंभीर भाव के साथ आगे बोला, परसों राज्य में एक बड़ी तीर कमान की प्रतियोगिता रख रहे हैं। उसकी तैयारी शुरू हो गई और परसों शाम से कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। लेकिन ये सब क्यों? इतना अचानक से? क्या आप उस आदमी को ढूँढने के लिए ये सब कर रहे हैं? रूपमती ने कहा। राजकुमार को रूपमती से ये बात समझने की काफ़ी उम्मीद थी और बिल्कुल वैसे ही हुआ। राजकुमार ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, आपने बिल्कुल सही सोचा, लेकिन वो दुश्मन आपकी इस प्रतियोगिता का हिस्सा क्यों बनेगा? और इतने लोगों के बीच आप उसे पहचानेंगे कैसे? रूपमती ने पूछा। रूपमती की बात सुनते ही राजकुमार आगे बोले, हमने तय किया है कि जीतने वाले को सोने के ढेर सारे सिक्के दिए जाएँगे और मुझे विश्वास है कि पैसे के लालच में वो ये प्रतियोगिता में ज़रूर खेलने आएगा। और दूसरी बात ये कि वो आदमी कमाल का तीर कमान चलाता है। मैंने उसका वार देखा, वो तीर पेड़ के काफ़ी अंदर तक घुस गया है। इससे ये तो साफ़ है कि वो काफ़ी सालों से ये काम कर रहा है और इस काम में अच्छा भी है। रूपमती राजकुमार की बात अच्छे से समझ रही थी। राजकुमार की ये योजना भी उसे पसंद आ रही थी। राजकुमार ने जब उसको सारी बात बता दी तो वो अचानक से बोले, ठीक है, अब मैं चलता हूँ यहाँ से, आप आराम कीजिए। ये कहते ही जैसे ही राजकुमार वहाँ से निकलने लगे, रूपमती ने उसे रोकते हुए कहा, सुनिए। राजकुमार अपनी जगह पर रुक गए और रूपमती को देखने लगे। रूपमती थोड़ा हिचकिचाई और आगे बोली, मैं भी इस प्रतियोगिता का हिस्सा बन सकती हूँ। रूपमती की ये बात सुनकर राजकुमार थोड़ा चौंक गए और वो हल्की मुस्कान के साथ बोले, आप तीर कमान चलाना जानती हैं? राजकुमार के महल में लड़कियों को तीर कमान और तलवारबाजी में ज़्यादा शौक नहीं था। उन्हें इसकी जगह काफ़ी चीज़ें सिखाई जाती थी, जैसे कि खाना बनाना या फिर बुनाई, कढ़ाई जैसी छोटी मोटी चीज़ें। राजकुमार की नज़र में लड़कियों का सबसे ज़रूरी काम अपने पति की देखभाल करना बन गया था। लेकिन रूपमती को देखकर उन्हें ऐसा लगता जैसे उन्होंने आज तक अपनी ज़िंदगी में औरतों को काफ़ी कम समझा था। रूपमती उनका सवाल सुनते ही बोली, क्यों नहीं? क्या लड़कियाँ ये सब करना नहीं जान सकती? राजकुमार ये सवाल सुनकर थोड़ा सा चौंक गए और फिर बोले, माफ़ करिएगा राजकुमारी, लेकिन ये खेल कल सिर्फ़ आदमियों के लिए हो रहा है।
आखिर क्या जवाब देंगी रूपमती इस बात? क्या वो इस बात को स्वीकार कर लेंगी या फिर लड़कियों के खेलने का भी इंतज़ाम कराएँगी? जानने के लिए सुनते रहिए Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
Rani Roopmati.
एपिसोड 45 अत्याचार। लेकिन क्यों? राजकुमारी रूपमती ने तेज स्वर में राजकुमार से कहा। ये बात सुनते ही राजकुमार यशवर्धन ने उनकी ओर देखा और कहा, क्यों का क्या मतलब है? ये ऐसे ही होते आया है और ऐसा ही होगा। रूपमती का गुस्सा उसके नाक पर सवार था। उसने गुस्से से राजकुमार को देखा और वो बोली तो ठीक है, परसों से ये प्रथा बदलने वाली है, ऐसा नहीं होगा आगे से। रूपमती की बात राजकुमार को कुछ समझ नहीं आई। उन्होंने रूपमती से कहा, आपके कहने का मतलब क्या है? मेरे कहने का यही मतलब है कि कल मैं भी इस प्रतियोगिता में भाग लूँगी और जिन भी लड़कियों को खेलने का मन हो, वो भी आगे आएँगी। रूपमती ने बहुत साहस के साथ कहा। राजकुमार ये सुनकर हंस पड़े और आगे बोले, हो सकता है कि आप खेल पाओ, लेकिन हमारे राज्य में लड़कियाँ तीरबाजी नहीं करती हैं। राजकुमार को अपनी बात पर पूरा यकीन था कि रूपमती के खेलने न खेलने से बाकी लड़कियों को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। आज तक राजकुमार ने जैसी चीज़ें होती देखी थी, उन्हें यही लग रहा था कि आगे भी सब वैसे ही चलने वाला था। कहीं ना कहीं बाकियों की तरह उनकी सोच भी उनके माँ बाप ने ही बनाई थी। रूपमती ने राजकुमार को दावा देते हुए कहा, हाँ, कल देख लेंगे कि कैसे होता है और कैसे नहीं। ये कहकर रूपमती वहाँ से चली गई। राजकुमार ने उसकी गुस्से से भरी चाल देखी और वो मुस्कुराने लगा। ना जाने क्या खाती हैं ये जो इन्हें इतना गुस्सा आता है। राजकुमार ने ये कहा और वो वहाँ से वापस लौट गए। अपने कक्ष में मौजूद राजकुमारी रोहिणी बिस्तर पर बैठी तेज साँसें ले रही थी। उन्होंने अपने एक हाथ अपनी छाती पर रखा हुआ था और वो खुद को शांत करने की कोशिश कर रही थी। अचानक से अपने गाल पर हाथ लाते हुए अपने कक्ष के एक कोने में भागी और एक कटोरा पकड़कर उसमें उल्टी करने लगी। राजकुमारी रोहिणी के चेहरे का रंग सफ़ेद पड़ने लगा था। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी उसी जगह पर बेहोश हो जाएँगी। रोहिणी को संभालते हुए उसकी दासी उसे बिस्तर के पास लाई और बैठाने के बाद उसके पैर के पास खुद बैठ गई और बोली, राजकुमारी, आपको वैद्य के पास जाना ही होगा। मुझे लगता है कि आपकी तबीयत बहुत बिगड़ गई है। रोहिणी ने ये सुनकर अपना मुँह फेर लिया और फिर वो गुस्से में दासी से बोली, मुझे मत बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं।
रोहिणी ने ये कहकर दासी को वहाँ से भेज दिया और वो खुद बिस्तर पर लेट गई। उसने अपनी आँख बंद की तो एक आँसू फिसलते हुए उसकी आँख से नीचे गिर गया। रोहिणी की हालत दिन पर दिन बुरी हो रही थी, लेकिन उसे क्या हुआ था, ये बात रोहिणी के अलावा कोई नहीं जानता था। रोहिणी की दासी को शक था कि कहीं रोहिणी पेट से तो नहीं थी, क्योंकि रोहिणी को जिस तरह से उल्टी और सिर दर्द हो रहा था, वो सब एक ही तरफ़ इशारा कर रहे थे। रोहिणी ने खुद का चेहरा ढका और एक रात और इसी तरह से काट ली। अगली सुबह जल्दी तैयार होकर रोहिणी ने अपने कमरे में दासी से खत लिखने के लिए कुछ सामान मंगवाया। दासी एक कागज़, कलम और स्याही अपने साथ लेकर आई और रोहिणी उसे अपने हाथ में लेकर कलम को स्याही में भिगोकर लिखने लगी। रोहिणी ने अपना चेहरा दूसरी ओर घुमाया हुआ था। स्याही में उसकी आँखों के आँसू भी मिल रहे थे। पत्र के आखिर में रोहिणी ने प्रताप का नाम लिखा और उस पत्र को मोड़कर अपने हाथों में पकड़ लिया। एक लंबी आह भरते हुए रोहिणी ने उस पत्र को अच्छे से खत में रखते हुए दासी को दिया और कहा, इसे सही समय पर राजकुमार प्रताप के पास पहुंचाना होगा तुम्हें। दासी ने अपनी नज़रें झुकाए हुए उस पत्र को अपने हाथ में लिया और उसकी आज्ञा का पालन करते हुए वो कमरे से निकल गई। दासी महल से निकली और कुछ घंटों के सफ़र के बाद प्रताप के राज्य के पास पहुँच गई। रथ से उतरते हुए दासी राज्य के अंदर दाखिल हुई। सिपाही ने उसे अंदर जाने से रोकते हुए कहा, क्या हम जान सकते हैं कि आप यहाँ क्या कर रही हैं? दासी ने अपने चेहरे पर एक लंबा घूंघट ओढ़ा हुआ था। वो सिपाही की बात का जवाब देते हुए बोली, मैं यहाँ राजकुमार प्रताप के लिए खत लेकर आई हूँ। ये खास खत है, इसलिए मुझे ये खुद उनके हाथों में देने का आदेश मिला है। राजकुमार से कहिए कि राजकुमारी रोहिणी ने ये खत भेजा है। दासी की आँखें अभी भी झुकी हुई थी। उसकी ये बात सुनकर सिपाही वहाँ से चले गए और राजकुमार से जाकर इस बारे में पूछने लगे। राजकुमार प्रताप एक खुली जगह में अपने एक दोस्त के साथ शतरंज का एक खेल खेल रहे थे। ये खेल आम शतरंज की तरह नहीं था, बल्कि वो दोनों शतरंज इंसानों के साथ खेल रहे थे। उस पूरी ज़मीन पर काले और सफ़ेद रंग के बक्से बने हुए थे, जिन पर लाइन से शतरंज के सिपाही से लेकर रानी तक सब लगे हुए थे। बस राजा की जगह पर एक तरफ़ राजकुमार प्रताप थे तो दूसरी तरफ़ उनके दोस्त। वो अपने मुँह की बोली से उस खेल को चला रहे थे, जिसकी चाल से जो कोई भी अपने सिपाही, प्यादे या फिर घोड़े को खो रहा था, वो अपने आप ही खेल से बाहर हो रहे थे। सिर्फ़ दोनों तरफ़ के राजा के हाथों में तलवार थी। जब बाहर से रोहिणी के खत की खबर लेकर सिपाही अंदर आया तो उसने कुछ देर खेल के बीच में दखल अंदाजी दिखाना सही नहीं समझा। दोनों राजकुमार खेल में इतने व्यस्त थे कि उस सिपाही की ओर किसी ने नहीं देखा।
शतरंज का खेल अब बस अंतिम स्थिति पर था। दोनों तरफ़ के राजा अब एक दूसरे के आमने सामने आने वाले थे। प्रताप बड़ी गंभीरता के साथ ये खेल खेल रहा था, लेकिन एक चूक होने पर उसकी गर्दन पर दूसरे राजा ने तलवार तान दी। तलवार गर्दन पर आते ही प्रताप ने एक लंबी आह छोड़ी और वो बोला, अरे नहीं, आपने तो मुझे एक बार फिर मात दे दी। सच में कमाल खेलते हैं आप जगदीश। जगदीश राजकुमार प्रताप का काफ़ी करीब दोस्त था। वो भी महल में ही रहता था और प्रताप की बुआ का बेटा था। प्रताप जगदीश से काफ़ी प्रभावित था। यहाँ तक कि हालाँकि ये खेल खेलना प्रताप ने जगदीश को सिखाया था, लेकिन जगदीश कुछ ही दिनों में प्रताप को हराने लगा था। जगदीश ने प्रताप की बात हँसते हुए सुनी और वो आगे बोला, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। इस बार आपसे एक छोटी सी भूल हो गई, जिसकी वजह से मैं जीत गया, वरना मेरा जीतना तो मुमकिन नहीं था। जगदीश ने यह कहकर तलवार हटाई और वो दोनों साथ में चलने लगे। वो अभी आगे बढ़े ही थे कि जगदीश की नज़र उस सिपाही पर गई, जो कि बाहर से आया था। उसके कपड़े बाकी सिपाहियों से अलग थे। उस सिपाही को देखते ही जगदीश बोला, कहिए, क्या बात है? उस सिपाही ने अपनी नज़रें झुकाई और फिर वो बोला, राजकुमार की जय हो। बाहर एक दासी खड़ी है और कह रही है कि वो राजकुमारी रोहिणी की ओर से खत लेके आई है। ये सुनते ही प्रताप के चेहरे के भाव बदल गए। जगदीश प्रताप की जगह हाँ कहकर उस खत को लेने ही वाला था कि प्रताप बोला, नहीं, उस दासी को कह दो कि मैं अभी महल में नहीं हूँ और खत नहीं ले सकता। ये कहकर प्रताप ने उस सिपाही को वहाँ से भेज दिया। उस सिपाही के जाते ही जगदीश ने उसकी ओर देखा और कहा, आपने ऐसा क्यों किया? प्रताप के चेहरे के भाव बदल चुके थे। जगदीश ने आगे कहा, जहाँ तक मुझे याद है, राजकुमारी रोहिणी से तो आपकी अच्छी बात होती थी, फिर अचानक से क्या हुआ? जगदीश का ये सवाल सुनकर प्रताप ने कहा, बस ये समझ लो कि अब नहीं होती, और कुछ नहीं। वो मुझसे कुछ ज़्यादा ही उम्मीद जोड़ चुकी थी और मैं उन उम्मीदों पर शायद खड़ा नहीं हो सकता। प्रताप ने ये जवाब दिया और वो दोनों उस जगह से निकलकर अपने अपने कक्ष में चले गए। दासी जब ये खबर लेकर वापस अपने राज्य के लिए निकल गई तो अपने राज्य के महल में पहुँचने पर दासी को किसी ने रोक लिया। सूरज ढल चुका था और आसमान में अंधेरा छाने लगा था। इतनी देर से किसी दासी का वापस लौटना सही नहीं माना जाता था। हालाँकि रोहिणी की दासी ने पूरी कोशिश की थी कि वो अंधेरे से पहले महल वापस लौट जाए, लेकिन प्रताप के महल में ज़्यादा देर तक इंतज़ार करने की वजह से उसे देर हो गई थी। दो सिपाही ने उसे दरवाजे की थोड़ी ही दूर पर रोक दिया था और वो उसकी ओर देखकर गंभीर आवाज़ में उससे सवाल कर रहे थे।
ये समय है वापस लौटने का। बताओ हमें कहाँ थी तुम और इतनी देर कैसे हो गई तुम्हें? बोलो। उनकी कठोर आवाजों से दासी बहुत ज़्यादा घबरा गई। उसके मुँह से शब्द सही तरह से नहीं निकल रहे थे। तुम जानती हो ना, जो दासी इस वक्त देर से आती है उसके साथ क्या होता है? ये कहकर दूसरा सिपाही हंसने लगा। असल में दासियों के ऊपर अत्याचार करने वाले सिपाही महल में कई थे। किसी की भी मजबूरी देखते हुए वो उसे पकड़ लेते और उसके साथ अश्लील व्यवहार करने लगते। रोहिणी की दासी बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। उसने अपने हाथ में पकड़े उस खत को तुरंत किसी तरह से छुपा लिया और वो बोली, मुझे राजकुमारी रोहिणी ने दूसरे राज्य भेजा था, इसलिए वापस आने में देर हो गई। मुझे जाने दीजिए, राजकुमारी मेरा इंतज़ार कर रही होंगी। राजकुमारी तो कब की सो गई होंगी। चल अपना घूंघट उठा अभी के अभी, जल्दी कर। ये कहते हुए रोहिणी की दासी को छूने के लिए उन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ाया। रूपमती की दासी ने खत को सबसे पहले छुपाने के लिए अपनी कमर पर बांधा और फिर वो अपने कदम उन दोनों सिपाही से दूर होते हुए पीछे लेने लगी। दासी चिल्ला नहीं सकती थी और ना ही वो मदद के लिए किसी को बुला सकती थी। महल में दासी का चिल्लाना सही नहीं माना जाता था। ना तो उनके ऊपर हो रहे अत्याचार से किसी को फ़र्क पड़ता था और ना ही कोई उनके अत्याचारों के बारे में सुनना चाहता था। दासी कांपती हुई आवाज़ में बोली, मुझे जाने दो, ऐसा मत करो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, ऐसा मत करो। दासी के घूंघट पर उन दोनों सिपाही ने हाथ रखा और उसे खींच कर निकाल दिया। घूंघट हट जाने पर दासी का चेहरा और उसकी आँखों से बहते हुए आँसू नज़र आने लगे। वो फिर से अपना हाथ जोड़ते हुए दूर होने की कोशिश करने लगी, लेकिन इतनी देर में एक सिपाही उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया और उसके कंधे पकड़ने लगा। रोहिणी की दासी अब कुछ नहीं कर सकती थी। अपने शरीर को इस तरह सिपाहियों के हाथों इस्तेमाल करवा देने के अलावा उसके पास कोई और चारा नहीं था। वो सिपाही भी बहुत शातिर थे। वो जानते थे कि इस समय ना तो राजा और ना ही कोई रानी द्वार के पास आते थे, इसलिए वो दासी के साथ कुछ भी कर सकते थे। उनमें से एक दासी को धकेलते हुए एक कोने में ले आया और बोला, अब तो तुझे कोई मुझसे नहीं बचा पाएगा। ये कहते हुए वो उसके बालों को ज़बरदस्ती छूने लगा, लेकिन तभी एक आवाज़ आई। उस कठोर आवाज़ को सुनकर ना ही सिर्फ़ सिपाहियों के होश उड़ गए, बल्कि दासी भी हैरान रह गई। छोड़ो उसे, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ऐसा करने की?
आखिर ये आवाज़ किसकी थी? और उसे देखते ही सबके होश क्यों उड़ गए थे? क्या दासी अब बच जाएगी सैनिकों के इस अत्याचार से? जानने के लिए सुनते रहिए Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर। एपिसोड 46 खत का सच। ये तुम क्या कह रहे हो? छोड़ो उसे। हिम्मत कैसी हुई तुम लोगों की एक लड़की के साथ ऐसा करने की? ये आवाज़ किसी और की नहीं, बल्कि राजकुमारी रूपमती की थी। राजकुमारी रूपमती आमतौर पर इस समय खाने के बाद एक सैर लेने निकलती थी। आज उन्होंने एक नया रास्ता चुना था। वे उस जगह से गुजर ही रही थी कि तभी उन्होंने इन दोनों सिपाहियों को देख लिया। वो दोनों दासी को छोड़कर तुरंत एक कोने में जाकर खड़े हो गए। उन दोनों के ही चेहरे का रंग उड़ गया था। अपने सामने राजकुमारी को देखते ही उन दोनों ने अपनी नज़रें झुका ली और वो तुरंत ही माफ़ी मांगने लगे। उन दोनों की माफ़ी को अनसुना करते हुए रूपमती पहले उस दासी के पास गई। उसका सर ढकने के बाद रूपमती ने उसके कंधे पर अपना हाथ रखा और उसे उन दोनों सिपाही से दूर लिया। फिर बोली, चिंता मत करो, अब तुम बिल्कुल सुरक्षित हो। दासी की आँखों से आँसू निकल रहे थे। रूपमती ने उसे संभाला और फिर वो गुस्से से देखते हुए उन दोनों सिपाहियों की तरफ़ मुड़ गई और बोली, तुम दोनों को शर्म नहीं आती? क्या इसलिए महाराज ने तुम्हें इस दरवाजे की रखवाली करने के लिए लगाया है कि तुम ऐसा करो, ये सब करो? हाँ? रूपमती की आँखें गुस्से से लाल हो गई थी। उसके लिए ये बात मायने नहीं रखती थी कि उसके सामने खड़ी लड़की एक दासी है या फिर एक राजकुमारी। एक दासी के साथ अत्याचार होता देख उसके मन में ठीक उसी तरह से आग लगी थी, जिस तरह से एक राजकुमारी के साथ लगती। रूपमती ने ठीक उसी समय उन दोनों सिपाहियों को खींचकर राजकुमार के पास ले जाना सही समझा। बिना कोई वक्त जाया करे, रूपमती ने उसी जगह पर राजकुमार को पास में खड़े एक सिपाही को कहकर बुलाया। राजकुमार के आने पर ही तुम लोगों को कुछ समझ आएगा। आखिर तुम एक लड़की के साथ ऐसा व्यवहार कैसे कर सकते हो? रूपमती ने गुस्से से कहा। उसकी बात सुनते ही दासी ने जिसका हाथ रूपमती ने पकड़ा हुआ था, वो धीमी आवाज़ में बोली, राजकुमारी मुझे माफ़ करना, लेकिन गलती मेरी है, मुझे आने में देर हो गई। ये सुनकर रूपमती ने दासी को हैरानी से देखा और वो बोली, देर हो गई तो क्या इन लोगों का तुम्हारे साथ ऐसा करना ठीक है? तुम ये कैसी बातें कर रही हो? ये जवाब सुनते ही उस दासी ने दबी हुई आवाज़ में कहा, राजकुमारी, यहाँ सब ऐसे ही होता है।
रूपमती ये सुनकर हैरान थी। अब उसे बस राजकुमार के आने का इंतज़ार था, ताकि वो ये ख्यालात लोगों के बदल सके। राजकुमार कुछ देर में वहाँ आ गया। उसने रूपमती की ओर देखा और कहा, राजकुमारी रूपमती, क्या बात है? इतनी रात को आपने मुझे अचानक यहाँ क्यों बुलाया है? रूपमती उनका सवाल सुनते ही अपनी उंगली उन दोनों सिपाही की ओर उठाकर बोली, ये दोनों दासी के साथ बुरा व्यवहार करने की कोशिश कर रहे थे, और वो भी क्यों? क्योंकि उसे आने में थोड़ी देर हो गई। आपको इन दोनों को सजा देने की ज़रूरत है। रूपमती की आँखों में गुस्सा साफ़ नज़र आ रहा राजकुमार ने पहले उस दासी की ओर देखा और फिर वो उन दोनों सिपाहियों को देखकर बोले, क्या ये सच है? उन दोनों सिपाही की नज़रें झुकी हुई। रूपमती ये सवाल सुनते ही बोली, मैंने अपनी दोनों आँखों से देखा है। अगर मैं यहाँ सही समय पर नहीं आती तो ये आज उसको छोड़ते नहीं। आपका इतना नाम होने के बाद भी अगर आपके राज्य में इस तरह की चीज़ें हो रही हैं तो वो बिल्कुल ठीक नहीं है। रूपमती की बात सुनकर राजकुमार को भी अचानक से गुस्सा आ गया। उन्होंने उन दोनों सिपाहियों की ओर देखकर कहा, इन दोनों को काल कोठरी में बंद कर दीजिए, जाइए। राजकुमारी रूपमती ने ये देखकर एक आह भरी और फिर वो दासी की तरफ़ देखते हुए बोली, तुम्हें किसी बात से डरने की ज़रूरत नहीं है और अपने दिमाग से ये निकाल दो कि तुम्हारे साथ ये इसलिए हुआ है क्योंकि तुम देर से आई हो। गलतियाँ सबसे होती हैं, लेकिन उसकी सजा तुम्हें इस तरह से देने की ज़रूरत नहीं है। एक लड़की को सुरक्षित रखने का काम न सिर्फ़ एक आदमी का है, बल्कि औरत का भी है। तुम्हें खुद के लिए खड़ा होना होगा। समझ रही हो ना तुम? हालाँकि ये खुले विचार दासी के लिए नहीं बने थे। वो कुछ नहीं समझ पा रही थी कि रूपमती उसे क्या समझाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन क्योंकि रूपमती ने आज उसकी इज़्ज़त लूटने से बचाई थी, उसके मन में रूपमती के लिए एक अच्छी जगह बन गई थी। उसने रूपमती की बात सुनकर अपने हाथ जोड़े और फिर उसका शुक्रिया करने लगी और वो बोली, आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज मेरी इज़्ज़त लूटने से बचाई है। इसके आगे वो कुछ नहीं बोली और रूपमती के आगे अपना सिर झुकाकर खड़ी रही। रूपमती ने उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, कोई बात नहीं, ये मेरा एक औरत और एक राजकुमारी होने के नाते कर्तव्य था। अब तुम अपना ध्यान रखना और कोई भी तकलीफ़ हो तुम मेरे पास आ सकती हो। जाओ। दासी वहाँ से जा रही थी, जब उसकी कमर से रोहिणी का वो खत ज़मीन पर गिर गया। रूपमती ने जब तक वो खत देखा, तब तक वो दासी जा चुकी। रूपमती ने उस खत को अपने पास रखा और सोचा कि वो बाद में जाकर उसे दे देगी।
ये सारी चीज़ें राजकुमार यशवर्धन अपनी आँखों के सामने देख रहे थे। उन्हें अब इस बात पर कोई शक नहीं था कि रूपमती सबसे अलग थी। एक दासी के साथ छेड़छाड़ होना कोई बड़ी बात नहीं थी, ना ही इस राज्य में और ना ही किसी और राज्य में। ये एक ऐसी चीज़ थी जिसे लोग देखकर भी अनदेखा करते हुए आए थे। फिर चाहे वो राजकुमार के पिता महाराज हो या फिर महाराज के भी पिता हो, उन सबने दासी और सिपाहियों की निजी परेशानियों में कभी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। लेकिन आज रूपमती की वजह से पहली बार राज्य में उस चीज़ को लेकर बदलाव आने वाला था। राजकुमार जानते थे कि आज उन्होंने दासी का साथ देकर एक नए बदलाव को जन्म दिया था। हो सकता था कि अगली बैठक में इस फैसले को लेकर राजकुमार के ऊपर सवाल भी उठे, लेकिन आज उन्हें रूपमती की बात सही लग रही थी। जो कुछ भी हुआ था, वो ठीक नहीं था। उस दासी के जाने के बाद राजकुमार और रूपमती साथ में उनके कक्ष की ओर जाने लगे। राजकुमार काफ़ी देर तक शांत थे। रूपमती ये ध्यान से देख रही थी और कुछ सोचते हुए वो बोली, आप जो कुछ हुआ है उसके बारे में सोच रहे हैं ना, कि वो सही था या नहीं? रूपमती की ये बात सुनकर राजकुमार ने हँसते हुए उनकी ओर देखा और कहा, हाँ, शायद। क्या आप जानती हैं कि सजा का जवाब मुझे सभा के आगे देना होगा? इतना आसान नहीं है ये सब। रूपमती ये सुनते ही गंभीर भाव में बोली, हाँ तो आपने कुछ गलत नहीं किया। आपने सही का साथ दिया है। एक लड़की के साथ किसी भी इंसान को ऐसा करने की ताकत नहीं है। अगर सिपाही की जगह कोई और होता तो भी मैं यही करती। गलत काम गलत ही है। सिर्फ़ इसलिए कि वो थोड़ा देर से वापस आई है, आप किसी लड़की के ऊपर शारीरिक अत्याचार नहीं कर सकते। रूपमती ने ये कहकर राजकुमार को ध्यान से देखा और आगे कहा, अगर उस दासी की जगह कोई और राजकुमारी होती तो आपको कैसा लगता? क्या करते आप उन सिपाहियों के साथ? रूपमती की ये बात सुनते ही राजकुमारी ने उसकी ओर देखा और कहा, वो ज़िंदा नहीं रहते। क्यों? रूपमती ने राजकुमार से पूछा। राजकुमार इस बात का जवाब देते हुए बोले, क्योंकि वो एक राजकुमारी है, पर और एक लड़की भी। क्या आप जानते हैं कि कितनी दासियों के साथ ऐसा व्यवहार होता है, जिसकी वजह से उन्हें अपनी पूरी ज़िंदगी डर डर कर जीनी पड़ती है? ना जाने कितनी दासियाँ इन सब की वजह से अपनी जान भी दे देती हैं। आप कुछ सालों में राजा बनने वाले हैं। क्या आप राजा सिर्फ़ अपने महल के बड़े लोगों के लिए बन रहे हैं या फिर उस पूरी प्रजा के लिए बन रहे हैं, जिनके सहयोग से आप राजा बनेंगे?
अगर आप अपनी प्रजा की औरतों को सुरक्षित नहीं रख पाएँगे तो बाकी लोग कैसे? रूपमती की ये बात राजकुमार के मन में जैसे बैठ गई थी। रूपमती इस बात का जवाब सुनने की जगह ये कहकर अपने कक्ष में चली गई। राजकुमार बाकी के सारे रास्ते सिर्फ़ यही बातें सोचते हुए अपने कक्ष की ओर चले गए। उनके दिमाग में रूपमती और उनकी कही बातें घूम रही थी। वहीं दूसरी तरफ़ रोहिणी की दासी भागते हुए रोहिणी के कक्ष में पहुँच गई। रोहिणी कमरे में अंधेरा करके एक तरफ़ होकर लेटी खिड़की के बाहर देख रही थी। दासी अंदर दाखिल होते ही धीमी आवाज़ में बोली, राजकुमारी की जय हो। अपनी दासी की आवाज़ सुनते ही रोहिणी झट से उठी और बोली, तुम आ गई? कहाँ थी तुम? इतनी देर कैसे हो गई तुम्हें आने में? रोहिणी की दासी इस बात का कुछ जवाब देने ही लगी थी। हाँ वो मुझे सिपाहियों ने कि तभी रोहिणी ने उसकी बात को बीच में से काटते ही कहा, ये सब छोड़ो, मुझे बस ये जानना है कि मेरा खत प्रताप को भेजा या नहीं। ये सुनकर रोहिणी की दासी ने अपनी नज़रें झुका ली और फिर वो दबी हुई आवाज़ में बोली, राजकुमार प्रताप राज्य में नहीं थे, वो बाहर गए हुए थे, इसलिए खत उनको नहीं दे पाई। लेकिन आप चाहे तो मैं कल फिर से एक बार। ये कहते हुए दासी चुप हो गई। वो आगे कुछ कहती उससे पहले रोहिणी ने अपनी जगह से उठकर उसकी ओर गुस्से से देखा और फिर कहा, वो राज्य में नहीं था? इस समय प्रताप कहाँ जा सकता है? मैंने तो ऐसी कोई खबर नहीं सुनी। रोहिणी ये सुनकर अपनी जगह में इधर उधर घूमने लगी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। दासी की नज़रें ज़मीन पर थी। उसने दासी की ओर देखा और फिर कुछ सोचते हुए कहा, ठीक है, कल तुम फिर से जाना और ये पता करके आओ कि प्रताप वापस आया या नहीं। याद रहे कि ये खत ज़रूरी है उनको पहुंचाना। तुम जा सकती हो। दासी ने हल्के से अपना सिर हिलाया और फिर वो बाहर चली गई। बाहर जाते ही उसने अपनी कमर के पास छुपाया वो खत ढूँढने की कोशिश की, लेकिन उसे वो कहीं नहीं मिला। हे भगवान, वो खत कहाँ गया? यही तो रखा था। दासी के पैरों तले जैसे ज़मीन खिसक गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो इधर से उधर ज़मीन पर वो खत ढूँढने की कोशिश कर रही थी। तभी एक दासी उसके पास आई और बोली, तुम्हें राजकुमारी रूपमती ने अपने कमरे में बुलाया है। ये सुनकर दासी एकदम अपनी जगह पर खड़ी हो गई और बोली, लेकिन क्यों? शायद कोई सामान है उनके पास तुम्हारा। दूसरी दासी ने जवाब दिया और वो वहाँ से चली गई। अपने कक्ष में रूपमती उस खत को लेकर बैठी हुई। हालाँकि वो उसे खोलकर पढ़ने के बारे में सोच नहीं रही थी कि तभी आखिर उनके हाथ से वो खत नीचे गिर गया और उस खत के बाहर लिखा नाम रूपमती को नज़र आ गया। प्रताप? राजकुमारी रूपमती ने ये नाम पढ़ा और उनके मन में एक अजीब सी हलचल हुई। प्रताप का नाम आखिर इस खत में क्यों था? क्या ये राजकुमारी रोहिणी ने लिखा था? अचानक से कुछ सोचते हुए उन्हें राजकुमारी रोहिणी को कहे ताने याद आ गए। मेरी चीज़ों से दूर रहो।
राजकुमारी रोहिणी ने अपनी पहली मुलाकात में रूपमती से कहा था। क्या वो प्रताप की बात कर रही थी? आखिर क्या रिश्ता था प्रताप और रोहिणी का? क्या रूपमती वो खत खोलकर पढ़ लेंगी? और ऐसा क्या लिखा था रोहिणी ने प्रताप के लिए? जानने के लिए सुनते रहे Rani Roopmati सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
Roopmati.
एपिसोड 47 प्यार के लायक। रूपमती ने प्रताप का नाम पढ़ते ही उस पत्र को काफ़ी ध्यान से देखा और फिर खुद से ही झगड़ते हुए उसे खोल दिया। रूपमती के लिए ये बात अब तक नई थी कि राजकुमारी रोहिणी और प्रताप एक दूसरे को जानते थे। रूपमती ने अभी उस कागज़ को खोलकर पहला शब्द पढ़ा ही था कि उसके कक्ष के पास आते हुए रोहिणी की दासी की आवाज़ आई। राजकुमारी, आपने मुझे याद किया? रोहिणी की दासी की आवाज़ सुनते ही हड़बड़ाते हुए रूपमती ने उस खत को वापस पहले जैसे मोड़ दिया और उसे अपने बिस्तर पर रखते हुए वो हड़बड़ाई आवाज़ में बोली हाँ हाँ आओ अंदर आओ, मैंने ही तुम्हें बुलाया है। ये कहते हुए रूपमती ने उसे अंदर बुलाया और वो रूपमती के पास आकर खड़ी हो गई। दासी के पास आते ही रूपमती ने उस खत को अपने बिस्तर से उठाया और कहा, ये तुम उस समय गिराकर चली गई थी। मुझे लगा था कि काम का होगा तो मैंने अपने पास रख लिया। ये कहते हुए रूपमती ने वो खत दासी को दे दिया। दासी उसे देखते ही खुश हो गई, लेकिन रूपमती के आगे उसने अपने भावों को छुपा कर रखा और तुरंत उस खत को अपने हाथ में ले लिया। वो वहाँ से जाने ही लगी थी कि अचानक रूपमती ने उसे रोकते हुए कहा, वैसे क्या ये खत राजकुमारी रोहिणी का है? रूपमती के इस सवाल का जवाब देते हुए दासी बोली, जी राजकुमारी, ठीक है, अब तुम जा सकती हो। रूपमती ने ये कहा और उस दासी को अपने कक्ष से बाहर जाने की आज्ञा दे दी। उस दासी ने वहाँ से तुरंत निकलते ही एक राहत भरी सांस ली। उस खत को वापस पाकर उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसने कोई खोया हुआ खजाना ढूंढ लिया हो। वो जानती थी कि अगर ये खत खो जाता तो राजकुमारी रोहिणी उसको ज़िंदा गाड़ देती। अगली सुबह ज़ोर शोर से तीर कमान के आयोजन की तैयारी शुरू हो गई। राजकुमारी रूपमती बाकियों से जल्दी उठकर खाली मैदान में अपना सामान लिए पहुँच गई। वो पेड़ के पास जाकर खड़ी हुई और काफ़ी दूरी से अपना निशाना तानने लगी। राजकुमारी रूपमती रात में होने वाले कार्यक्रम का एक अच्छा हिस्सा बनना चाहती थी। वो जानती थी कि उनका बाकियों से अच्छा होना ज़रूरी था। एक तो पहले ही वो राजकुमार को अपनी ज़ुबान दे चुकी थी। कुछ दिनों से अभ्यास न कर पाने की वजह से दो से तीन बार रूपमती का निशाना चूक गया, लेकिन उनके चेहरे पर कोई शिकन नहीं आई। वो अभी भी उसी ध्यान से अपना अभ्यास कर रही थी।
रूपमती ने एक बार फिर से निशाना ताना ही था कि अचानक से उसे एक आवाज़ सुनाई दी। कमाल है राजकुमारी। सच कहूँ तो मैंने ये भी नहीं सोचा था कि आप इसको अच्छे से चलाना जानती भी होंगी। रूपमती ने मुड़कर देखा तो उसके पीछे राजकुमार खड़े थे। राजकुमार यशवर्धन ने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थे और उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि वो इतनी सुबह किसी चीज़ का अभ्यास करने आए थे। रूपमती ने अपने बालों को एक सफ़ेद रंग की पगड़ी में बांधा हुआ था। राजकुमार का सवाल सुनते ही वो पीछे मुड़ी और उनकी ओर गुस्से से देखने लगी। ये देखते ही राजकुमार हंसने लगे और आगे बोले, <laughs> तो आप इतनी सुबह भी इतने ही गुस्से में रहती हैं? राजकुमारी रूपमती ने कोई जवाब नहीं दिया। वो पीछे मुड़ी और फिर से अपना निशाना तान कर सामने देखने लगी। उनका निशाना पेड़ की ओर था। राजकुमार ने आगे कुछ नहीं कहा। वो बस रूपमती के साथ तीर के चलने का इंतज़ार कर रहे थे। अपनी सांस को रोककर खड़ी रूपमती ने तीर को छोड़ दिया। इस बार तीर सीधे पेड़ की तना पर जाकर ठीक बीच पर लगा और राजकुमार के चेहरे पर ये देखते ही मुस्कान आ गई। उन्होंने अगले ही पल रूपमती के लिए तालियाँ बजाना शुरू कर दिया और फिर से वो बोले, सच में, मानना पड़ेगा, आप इसमें काफ़ी अच्छी हैं। रूपमती अभी शांत थी, उसके चेहरे पर एक गंभीर भाव था। वो अभी भी उस पेड़ की ओर देख रही थी, जैसे उसने अभी तक निशाना सही से नहीं लगाया हो। रूपमती ने एक और तीर निकाला और इस बार बहुत ध्यान से उसे चला दिया। राजकुमार की नज़र उस तीर पर थी। जैसे ही वो तीर उस पेड़ के तना से ज़्यादा ऊपर गया, राजकुमार को ऐसा लगा कि इस बार रूपमती से कोई गलती हो गई थी। लेकिन अगले ही पल उस तीर ने उस पेड़ पर लगे सेब को चीर दिया, जिसे देखकर रूपमती ने अपने कमान को नीचे कर दिया। अब उसके चेहरे के भाव भी बदल गए थे। ये देखते ही राजकुमार के होश उड़ गए। हालाँकि वो राजकुमारी को देखकर इतना तो समझ गए थे कि वो तीर कमान चलाना जानती थी, लेकिन उन्हें इस बात का कोई ख्याल नहीं था कि वो इस खेल में इतनी कमाल की थी। राजकुमार इस बार ताली बजाने तक के लायक नहीं रहा। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। रूपमती ने उन्हें दंग कर दिया था। रूपमती इस बार निशाना मारने के बाद उस सेब को तोड़ने गई और राजकुमार के पास लाते हुए बोली, माफ़ कीजिएगा राजकुमार, आप कुछ कह रहे थे? राजकुमार के चेहरे पर यह सुनते ही एक मुस्कान आ गई। उन्होंने रूपमती को देखा और फिर वो खुद पर हंसने लगा और बोला, आप सच में बहुत अलग हैं। रूपमती सेब की ओर देख रही थी। उसने उसमें से अपना तीर निकाला और फिर वो बोली, आज शाम के लिए तैयार रहिएगा।
रूपमती ये कहकर आगे चली गई। राजकुमार उसे जाता हुआ देखकर सिर्फ़ मुस्कुराते रहे। हर रोज की तरह आज भी रूपमती ने उन्हें चौंका दिया था और वो पहले से भी ज़्यादा रूपमती के प्यार में खुद को खोने लगे थे। उनकी नज़र में रूपमती हर एक चीज़ में अच्छी थी और ये चीज़ राजकुमार को बहुत पसंद आ रही थी। रूपमती वहाँ से निकलकर अपने कक्ष की ओर जाने लगी। अभी रूपमती कक्ष के पास पहुँची ही थी कि तभी वो राजकुमारी रोहिणी के कक्ष के पास से गुजरी। रूपमती ने अपना कदम आगे ही बढ़ाया था कि उसे अंदर से किसी के रोने की आवाज़ आई। रूपमती उनकी आवाज़ सुनते ही चलते चलते बीच में रुक गई। वो उनके कक्ष के बाहर आकर रुक गई और फिर दरवाजे की तरफ़ अपने कदम बढ़ाने लगी। रूपमती ने अंदर की ओर हल्के से झांका तो उसे रोहिणी बिस्तर की एक ओर नज़र आई और उसके रोने की आवाज़ पहले से भी ज़्यादा तेज हो गई। रूपमती ने कुछ सोचते हुए अपने कदम रोहिणी के कक्ष के अंदर बढ़ा लिए। रूपमती अंदर पहुंचकर धीमी आवाज़ में बोली, राजकुमारी। रोहिणी ने जैसे ही रूपमती की आवाज़ सुनी, उसने अपनी नज़रें उठाकर ऊपर देखा और उसके चेहरे के भाव बदल गए। वो तुरंत अपना मुँह पोंछकर बोली, राजकुमारी रूपमती, आप यहाँ क्या कर रही हैं? रूपमती ने इस बात का जवाब देते हुए कहा, मैं बस यहाँ से गुजर रही थी। आप ठीक तो है ना राजकुमारी? रोहिणी ने अपना चेहरा उठाया और बड़े घमंड के साथ कहा, हाँ, मुझे क्या होगा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये सुनते ही रूपमती बोली तो फिर आप रो क्यों रही थी? इस बात का जवाब देते हुए रोहिणी ने रूपमती की आँखों में देखा और तुरंत कहा, मैं बाकी लड़कियों की तरह कमज़ोर नहीं, जो मैं रोऊँगी। वो मेरी आँखों में कुछ चला गया होगा, तभी ऐसे। मैं समझी नहीं, वैसे आप यहाँ कर क्या रही हैं? रूपमती हल्का सा मुस्कुराई और रोहिणी से बोली, रोने से आप कमज़ोर नहीं, बल्कि और हिम्मत वाली कहलाएँगी। रोना दिल के लिए अच्छा होता है और हम लड़कियों के अंदर ये हिम्मत और भी अच्छे से डाली जाती है। रोहिणी ने ये बात सुनकर अपना मुँह फेर लिया। रूपमती ने जैसे ये देखा, वो थोड़ा और पास आई और बोली, मैं जानती हूँ कि हम दोनों के बीच कोई गहरा या करीबी संबंध नहीं है, लेकिन मेरी आपसे कोई दुश्मनी नहीं है। मैं आपकी इज़्ज़त करती हूँ और अगर आप किसी परेशानी में हैं तो आप मुझे बेझिझक। रूपमती आगे कुछ कहती, उससे पहले ही रोहिणी ने गुस्से से उसकी ओर देखा और कहा यह अच्छा तरीका है झूठ कहने का। पहले आप किसी की बेइज्जती करें और फिर उसके बाद कहें कि आप उनकी इज़्ज़त करती हैं। आप ये सब अपने मेवाड़ के महल से सीख कर आई हैं क्या?
रूपमती जितना शांति से बात करने की कोशिश कर रही थी, रोहिणी उसे उतना ज़्यादा गुस्सा दिला रही थी। उससे शांत रूपमती जैसे सहन नहीं हो रही थी। लेकिन रूपमती किसी से कम नहीं थी। उसने अगले ही पल हल्की मुस्कान के साथ रोहिणी से कहा, मैं जानती हूँ कि आप मुझे पसंद नहीं करती हैं, लेकिन ऐसा क्यों है? वो चीज़ मैं अभी भी समझने की कोशिश कर रही हूँ। मैं यहाँ सिर्फ़ ये कहने आई थी कि कोई परेशानी है तो आप हमें या फिर राजकुमार को बता सकती हैं। आपको अकेले परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रूपमती की बात जैसे खत्म हुई, उसने देखा कि रोहिणी के चेहरे पर एक बदलाव आ गया था। अब उसे उम्मीद थी कि रोहिणी शायद इस बार उससे अच्छे से बात करेंगी। लेकिन एक बार फिर वो अपने घमंड के साथ बोली, आप जानती हैं कि मैं आपको पसंद नहीं करती, लेकिन फिर भी आप मुझे अकेले नहीं छोड़ रही हैं। आप चाहती क्या है मुझसे? जब मैंने कह दिया कि कोई परेशानी नहीं है मतलब कोई परेशानी नहीं है तो फिर ये सब करने का क्या मतलब है? आप वैसे भी इस जगह के लिए नहीं बनी है। ना तो आप राजकुमार के प्यार के योग्य हैं और ना ही इस महल की राजकुमारी बनने के। मुझे भी पता है कि राजकुमार से बहुत बड़ी गलती हुई है आपको चुनकर, क्योंकि आप प्यार करने के लायक ही नहीं हैं। रूपमती ने जब इस बार रोहिणी के मुँह से ये शब्द सुने तो उसे थोड़ा दुख हुआ। वो काफ़ी देर से रोहिणी की नुकीली बातों को दिल से नहीं लगा रही थी, लेकिन अब अचानक से जैसे रोहिणी किसी मिर्ची की तरह रूपमती का दिल जलाने लगी थी। रूपमती ने आगे कुछ नहीं कहा और वो मुड़कर वापस जाने लगी। रूपमती के मुड़ते ही रोहिणी के चेहरे का घमंड भी गायब हो गया। रोहिणी रूपमती के आगे अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाना चाहती थी। उसकी नज़र में जो कुछ हुआ था, वो सब करने वाली रूपमती थी। वो ये अब तक सोच रही थी कि अगर आज प्रताप उससे बात नहीं कर रहा था, वो भी रूपमती की वजह से हुआ था। रूपमती इन सब बातों से अनजान थी। रूपमती दुख भरी आँखें लेकर रोहिणी के कमरे से निकल गई। जैसे ही वो बाहर जा रही थी, उसको इस तरह से तेज़ी से जाते हुए राजकुमार ने देख लिया। वो रूपमती के पीछे जाने के बदले रोहिणी के पास आए और बोले, राजकुमारी रूपमती को क्या हुआ? वो यहाँ क्यों आई थी? क्या आप दोनों के बीच कोई लड़ाई हुई है? रोहिणी ने जब ये सवाल सुना तो वो अपनी जगह से उठ गई और खुद को शीशे के आगे संवारने लगी। उसने राजकुमार की ओर देखा और बिना किसी भाव के साथ कहा, कोई लड़ाई नहीं हुई है। तो फिर क्या हुआ? राजकुमार ने तुरंत पूछा। वो जवाब सुनने के लिए लगातार रोहिणी के पीछे चल रहे थे। रोहिणी ने अपनी आँखों के नीचे काजल लगाया और फिर अपने बाल ठीक करते हुए बोली, मैंने सिर्फ़ उनको उनकी जगह बताई, जो मेरे कक्ष में रहने की तो बिल्कुल नहीं थी। राजकुमार ने जब ये बात सुनी तो उनके चेहरे के भाव बदल गए। उन्होंने रोहिणी को देखा और कहा, तुमने क्या कहा राजकुमारी रूपमती से? यही कहा कि वो प्यार करने के लायक नहीं है।
रोहिणी ने बड़े आराम से ये शब्द कह दिए, लेकिन राजकुमार के चेहरे के भाव बदल गए। आखिर क्या कदम उठाएँगे राजकुमार? जानने के लिए सुनते रहिए Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
मती।
एपिसोड 48 महारानी का जाल। यही कहा कि वो प्यार करने लायक नहीं है। राजकुमारी रोहिणी ने अपनी बात बड़े घमंड के साथ सामने रखी। ये शब्द सुनते ही राजकुमार के चेहरे के भाव बदल गए। उन्हें समझ नहीं आया कि आखिर क्या ज़रूरत थी रोहिणी को ऐसा कहने की। क्या मैं जान सकता हूँ कि आपने ऐसा क्यों कहा? राजकुमार ने थोड़े गुस्से में पूछा। ये देखकर राजकुमारी रोहिणी ने अपना मुँह फेरा और एक आह छोड़ते हुए वो बोली, क्या ही फ़र्क पड़ता है यशवर्धन? वैसे भी आपको राजकुमारी से विवाह नहीं करना है। अब वो गुस्से में यहाँ से जाएँ या ना जाएँ, हमें क्या? रोहिणी अभी भी अपनी गलती मान लेने के लिए तैयार नहीं थी और ये देखकर राजकुमार की आँखों में और गुस्सा नज़र आने लगा। उन्होंने रोहिणी को देखा और वो बोले, आपको अपनी गलती पर घमंड है? आप कब से ऐसी हो गई रोहिणी? मैंने आपको इस तरह से व्यवहार करते हुए पहले कभी नहीं देखा। रोहिणी राजकुमार की बात सुनकर चिढ़ गई और तुरंत बोली, मुझे क्या हुआ है? मैं पूछना चाहती हूँ कि तुम्हें क्या हो गया है यशवर्धन? उसकी वजह से तुम मुझसे क्यों लड़ रहे हो? तुम बदल गए हो। ये सुनकर राजकुमार ने कहा, क्योंकि आप गलत हैं और मैं गलत का साथ नहीं दे सकता। राजकुमार ने ये कहा और वो वहाँ से बाहर निकल गए। राजकुमारी रोहिणी ने भी आगे कुछ नहीं कहा। वो बस अपनी आँखें झुकाकर ज़मीन पर देखने लगी और फिर कुछ सोचकर उसने अपनी आँखें कसकर बंद कर ली। वहीं दूसरी तरफ़ राजकुमार रोहिणी के कमरे से निकलकर राजकुमारी रूपमती के पास जाने लगे। वो कक्ष के अंदर जैसे ही दाखिल हुए, रूपमती चिल्ला उठी, आह! राजकुमार ने जैसे ही अपने सामने देखा, वो तुरंत पीछे मुड़ गए और अपनी आँखों पर हाथ रखते हुए बोले, राजकुमारी मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं बस आपको राजकुमार आगे कुछ कहते, उससे पहले गुस्से से राजकुमारी रूपमती ने कहा, आपको अंदर आने से पहले सोचना चाहिए, आप ऐसे कैसे मेरे कमरे में आ सकते हैं? राजकुमारी रूपमती अपनी साड़ी का पल्लू अपने कंधे पर लगाने की कोशिश कर रही थी। वो पल्लू ज़मीन पर था, जब अचानक से राजकुमार अंदर आ गए। राजकुमार के आते ही रूपमती ने हड़बड़ाते हुए उस पल्लू को अपने कंधे पर लगाना शुरू कर दिया। आपकी दासियाँ सब बाहर थी तो मुझे लगा कि कहीं आप अकेले परेशान ना हो रही हूँ। राजकुमार की ये बात सुनते ही रूपमती तुरंत बोली, मैं परेशान क्यों होंगी? राजकुमार अभी भी रूपमती के आगे पीठ करके खड़े थे और रूपमती दूसरी ओर अपने पल्लू को अच्छे से लगाने के बाद खुद को देख रही थी।
राजकुमारी की बात सुनते ही राजकुमार बोले, असल में मैंने आपको राजकुमारी रोहिणी के कमरे से निकलते हुए देखा था तो मुझे लगा कि आप परेशान हैं। रूपमती ने यह सुनकर कुछ नहीं कहा, वो एकदम शांत हो गई। पल्लू अच्छे से लगाने के बाद वो बोली, अब आप पीछे मुड़ सकते हैं। राजकुमार ने यह सुनकर धीरे से पीछे देखा और अपनी आँखें खोलते हुए राजकुमारी रूपमती को अपने सामने लगी एक कुर्सी पर बैठा हुआ पाया। फिर वो धीमी आवाज़ में बोले, मैं बस यही पूछने आया था कि आप ठीक तो है ना? राजकुमारी रूपमती ने कहा, हाँ, मैं ठीक हूँ। मैं जानता हूँ कि रोहिणी गुस्से में कई बातें बोल देती है, लेकिन वो दिल की अच्छी है। वो बस किसी के आगे कमज़ोर दिखना पसंद नहीं करती। राजकुमार ने कहा। ये सुनकर रूपमती कुछ देर चुप रही और फिर बोली, हाँ, मैं जानती हूँ। आप उसकी बात का बुरा मत मानिएगा। राजकुमार आगे बोले, हालाँकि मैं जानता हूँ कि उन्होंने आपसे कई बातें बोली हैं, लेकिन उन्हें दिल से मत लगाना। वो कभी कभी गुस्से में नहीं जानती कि वो क्या बोल रही हैं। रूपमती राजकुमार की बात समझते हुए आगे बोले, आप चिंता मत करिए, मैंने उनकी किसी भी बात को दिल से नहीं लगाया है। मैं जानती हूँ कि वो अभी गुस्से में थी, लेकिन मैं ये समझ नहीं पाई कि क्यों। रूपमती ने ये कहा और वो राजकुमार को देखने लगी। फिर वो आगे बोली, आज जब मैं उनके कक्ष में गई तो वो रो रही थी। जब मैंने पूछा तो मुझे वो सारी बातें उन्होंने कह दी। मैं जानती हूँ कि ये सब सिर्फ़ इसलिए था ताकि वो कमज़ोर नज़र ना आए, लेकिन मुझे लगता है कि वो किसी चीज़ को लेकर काफ़ी परेशान है। राजकुमार के चेहरे पर एक गंभीर भाव आ गया। वो कुछ कहते उससे पहले रूपमती आगे बोली, आप उनके करीब हैं, हो सकता है कि वो आपको सच बताएँ। राजकुमार ने ये सुनते ही कमरे में कुछ कदम और आगे बढ़ाए और फिर वो खिड़की के पास आकर बोले, हाँ, परेशान तो हैं वो, लेकिन कुछ समय से रोहिणी ने मुझे भी कई चीज़ें बताना बंद कर दिया है। पर अब आपने कहा है तो मुझे लगता है कि मुझे इसका हिस्सा बनना पड़ेगा। राजकुमारी रूपमती भी अपनी जगह से उठकर राजकुमार के पास आई और ठीक उनकी तरह खिड़की के बाहर देखते हुए बोली, हम्म, मुझे लगता है कि उनको आपकी ज़रूरत है। ये सुनकर राजकुमार ने रूपमती की तरफ़ देखा। रूपमती कुछ सोचते हुए उनके पास आकर खड़ी तो हो गई थी, लेकिन राजकुमार उन्हें इतना करीब पाकर कुछ और ही महसूस करने लगा था। राजकुमारी का पल्लू जो उन्होंने इतनी जल्दबाजी में बांधा हुआ था, उस पर लगी पिन साफ़ नज़र आ रही थी। रूपमती उसे ढकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन राजकुमार ने ये देखते ही कहा, अगर आपको ऐतराज ना हो तो मैं कोशिश करूँ? रूपमती ने ये सुनकर कुछ नहीं कहा। वो धीरे से उनकी तरफ़ हो गई और अपने पल्लू वाले हिस्से को राजकुमार के सामने ले आई। राजकुमार ने थोड़ा हिचकिचाते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाया और फिर वो उनके पल्लू को ठीक करने लगा। राजकुमारी रूपमती को पहले लगा था कि राजकुमार को ये काम नहीं आता होगा, लेकिन उन्होंने कुछ ही मिनट में पल्लू को एकदम अच्छे से जगह पर लगा दिया। उन्होंने ये काम इतना अच्छे से किया था कि रूपमती ये देखते ही हँसते हुए बोली, मानना पड़ेगा, जितना मैंने सोचा था उससे ज़्यादा अच्छे हैं आप इसमें। रूपमती की बात सुनकर राजकुमार मुस्कुराए और फिर बोले, हाँ, सिर्फ़ आप ही सब कुछ करना नहीं जानती, मुझे भी आता है। ये कहते हुए वो दोनों हंसने लगे। अगले ही पल रूपमती के कक्ष में एक सिपाही आया और उसने आवाज़ लगाते हुए कहा, राजकुमार की जय हो, महाराज आपको अपने कक्ष में बुला रहे हैं। ये सुनकर राजकुमार ने रूपमती को देखा और फिर से उसका हाथ पकड़कर रूपमती के हाथ पर प्यार से चूमते हुए बोले, अपना ध्यान रखिएगा राजकुमारी, शाम को उत्सव में मिलते हैं। राजकुमारी शर्माते हुए हल्का सा मुस्कुराई, लेकिन आगे कुछ नहीं बोली। राजकुमार के जाने के बाद वो शीशे में उनके लगाए गए पल्लू को देखने लगी और फिर खुद से ही राजकुमार की तारीफ़ करने लगी। एक तरफ़ राजकुमार थे जो कि रूपमती को हर एक परेशानी से बचाना चाहते थे, वहीं दूसरी तरफ़ राजकुमार की माँ महारानी थी, जो कि इतनी आसानी से ऐसा होते नहीं देख सकती थी। महारानी को अभी अभी एक खबर मिली थी कि रूपमती तीर कमान की प्रतियोगिता का हिस्सा बनने वाली थी। इसे सुनकर वो बहुत ही गुस्से में आ गई थी। वो अपनी दासी के आगे बैठते हुए बोली, मैं तो समझ नहीं पाती कि राजकुमारी रूपमती के दिमाग में किस तरह की चीज़ें चलती हैं। तीर कमान प्रतियोगिता में हिस्सा लेना चाहती हैं वो? क्या उनका दिमाग ठीक नहीं है? क्या वो नहीं जानती कि ये सिर्फ़ लड़कों का खेल है? महारानी ने ये कहा और फिर वो गुस्से से सामने देखने लगी। पहले ही यशवर्धन उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। ऊपर से जो मन में आए वो कर रही है ये राजकुमारी रूपमती। मुझे कुछ तो करना ही होगा इसे रोकने के लिए, वरना ये अपने साथ साथ हमारे राज्य का भी नाम डुबो देगी। महारानी ने कुछ सोचते हुए कहा। मन में एक ख्याल आते ही वो अपनी दासी से बोली, तुम एक काम करो, राजकुमारी रूपमती के पास जाओ और उनसे कहना कि हमारा ये आदेश है कि आज दिन का खाना और शाम के पकवान पूरे महल के लिए वो बनाएँगी। उन्हें सब संभालना है और सही वक्त का ध्यान भी रखना होगा। दासी को ये बात कहकर महारानी ने वहाँ से भेज दिया। उसके जाते ही अकेले में महारानी मुस्कुराई और बोली, अब मैं भी देखती हूँ कि इतने काम के बीच कैसे जाएगी वो प्रतियोगिता में हिस्सा लेने। महारानी के दिमाग में और भी कई तरकीब थी रूपमती का काम बिगाड़ने की, लेकिन अभी के लिए वो जानती थी कि ये काफ़ी था। कुछ सोचते हुए उन्होंने मधु के लिए अपनी तरफ़ से एक पैगाम भिजवा दिया। अभी भी दिल से वो सिर्फ़ मधु को ही अपनी बहू बनाना चाहती थी। रूपमती के पास जब ये आदेश पहुँचा तो उसके चेहरे के भाव बदल गए। वो तुरंत बोली, लेकिन शाम को तो मुझे उसने कुछ बोलना चाहा, लेकिन फिर वो बीच में ही रुक गई। फिर वो आगे बोली, ठीक है, तुम जा सकती हो। ये कहकर रूपमती ने उस दासी को अपने कमरे से बाहर भेज दिया। रूपमती नहीं जानती थी कि वो कैसे दोनों चीज़ों को साथ में संभालने वाली थी। ये ज़िम्मेदारी इतनी अचानक से उन्हें मिली थी कि वो कुछ समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या करे। दिन होने में कुछ ही घंटे थे। रूपमती बिना समय बर्बाद किए सीधा खाने के भंडार की ओर चली गई। वहाँ पर उसे देखते ही एक राजकुमारी आई और बोली, राजकुमारी की जय हो। हमें अभी अभी आपके बारे में पैगाम मिला है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि कहाँ क्या चीज़ है। ये कहते हुए वो तुरंत रूपमती को सब कुछ दिखाने लगी। रूपमती के सिर पर एक बड़ी ज़िम्मेदारी दी गई थी, जिसका ख्याल रखना उनके लिए ज़रूरी था। दूसरी राजकुमारी रूपमती को सब समझाने के बाद बोली, और हाँ, इस बात का ध्यान रखना है कि महाराज के खाने में नमक बिल्कुल ना हो और कुमार साहब के खाने में मीठा ना के बराबर हो और राजकुमारी रोहिणी को ये सब्ज़ी बिल्कुल पसंद नहीं है तो उन्हें ये ना परोसी जाए, वरना वो गुस्से में आ जाती है। ऐसी कई सारी बातें उस राजकुमारी ने रूपमती को समझाई, जिन सबको रूपमती ने समझने की कोशिश तो की, लेकिन उनमें से कितनी उसे समझ आई, ये कहना मुश्किल था। रूपमती उस राजकुमारी के जाने के बाद सीधे काम पर लग गई। उसने अपने पल्लू को कमर से बांधा और सब कुछ ध्यान से देखने लगी। वो जानती थी कि उससे कोई गलती नहीं हो सकती थी। राजकुमारी रूपमती ने सोचा था कि अगर वो जल्दी से ये सब काम निपटा देंगी तो वो टाइम से उत्सव के लिए भी पहुँच सकती थी। उसके दिमाग में यही एक ख्याल था कि जल्दी और अच्छे ढंग से उसे ये काम करना था। लेकिन तभी उस जगह पर महारानी आ गई। महारानी के आते ही रूपमती ने उनको प्रणाम करते हुए कहा, महारानी की जय हो। कैसा चल रहा है काम राजकुमारी रूपमती? माफ़ करिएगा, मैं जानती हूँ कि आपको आज प्रतियोगिता का हिस्सा बनना था, लेकिन कभी-कभी लड़कियों वाले काम करना भी ज़रूरी हो जाता है। ये कहकर महारानी हंसने लगी। राजकुमारी रूपमती जानती थी कि उनका इशारा किस तरफ़ था। वो उनकी बात सुनते ही बोली, कोई बात नहीं महारानी, असल में मुझे खाना बनाना भी उतना ही पसंद है जितना तीर कमान, तो मुझे नहीं लगता कि ये मेरे लिए कोई परेशानी है।
महारानी ने राजकुमारी की बात सुनकर अपने दांत कस लिए, लेकिन वो आगे कुछ नहीं बोली। वो उस जगह पर इधर से उधर घूमने लगी। अचानक से वो एक बड़े से पतीले के पास आकर रुक गई और फिर अपनी दासी को देखकर कुछ इशारा करने लगी। रूपमती काम पर लगी हुई थी। दासी इशारा देखते ही रूपमती के पास उसका ध्यान भटकाने के लिए पहुँच गई। सही मौका देखते हुए महारानी ने अपनी कमर पर बांधी हुई एक शीशी निकाली और फिर उसे खोलकर पतीली के पास ले आई। ऐसा करते हुए महारानी के चेहरे पर एक बड़ी मुस्कान आ गई। क्या महारानी राजकुमारी रूपमती को अपने जाल में फंसा लेंगी? जानने के लिए सुनते रहिए Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।
रूपमती।
एपिसोड 49 नमक की शीशी। महारानी ने उस शीशी को खोला और एक बड़े से पतीले में उसे पूरा का पूरा परोस दिया। उस पतीले में महाराज और राजकुमार दोनों की ही सबसे मनपसंद पकवान था, खीर। महारानी को पता था कि अगर एक मीठे पकवान में नमक मिल जाएगा तो इतनी जल्दी इसे ठीक करना रूपमती के लिए नामुमकिन था। पहली बात तो वो तब ठीक करेंगी ना, जब वो खीर को चख कर देखेंगी। रूपमती पहले ही महारानी के आगे खीर और बाकी की चीज़ें चख चुकी थी। महारानी को पता था कि रूपमती की नज़र में उसकी ये खीर सही बनी थी। खीर बहुत अच्छी बनी है। अब तुम इसमें कुछ छेड़छाड़ मत करना। जैसा भी है उसे रख दो। महारानी ने रूपमती से कहा और फिर वो आगे की ओर आ गई। रूपमती ने उनकी बात सुनते ही हल्के से अपनी गर्दन हिलाई और वो बोली, जी महारानी। उस नमक की शीशी को पूरी तरह से खीर में पलटने के बाद कुछ देर इधर उधर घूमकर महारानी वहाँ से चली गई। जैसे ही महारानी का काम हुआ, रूपमती के आगे खड़ी महारानी की दासी भी हट गई और उन्हीं के साथ वहाँ से चली गई। अब उस रसोई घर में रूपमती और बाकी की कुछ दासियाँ थीं। सब लगातार काम में लगे हुए थे। राजकुमारी रूपमती ने खिड़की के पास आकर बाहर देखा तो उसे नज़र आया कि लोगों ने तीर कमान के खेल के लिए पूरी सजावट कर ली थी। अब बस कुछ दो घंटे का समय था और खेल शुरू होने वाला था। खाने में अभी एक और पकवान था, जिसे रूपमती को बनाना था। एक तरफ़ दासियाँ उसके लिए सब्ज़ियाँ काट रही थी, वहीं दूसरी तरफ़ रूपमती खाने को पतीले में डालकर उसे अच्छे से पकाकर बना रही थी। राजकुमार यशवर्धन के महल में ये एक बड़ा नियम था कि खाना राजकुमारी के हाथ से ही बनना चाहिए, ना कि किसी दासी के। इसलिए हर रोज रसोई घर की ज़िम्मेदारी एक राजकुमारी को दी जाती थी, ताकि वो खाना बना सके। दासियों को सिर्फ़ सब्ज़ियाँ काटने के लिए या फिर छोटी मोटी मदद के लिए वहाँ खड़ा किया जाता था।
रूपमती के आगे छह से सात पतीलों में कुछ न कुछ जल रहा था। रूपमती ने देखा कि खीर पूरी तरह से तैयार हो गई थी तो उसने उसे ढककर एक तरफ़ किया और फिर उसकी जगह पर नई सब्ज़ी के लिए पतीला रख दिया और उसमें सब्ज़ी और मसाला डालने लगी। रूपमती को ध्यान रखना था कि राजा कम नमक का खाना खाते थे तो उनके लिए खाना पहले से ही थोड़ा अलग करके रखना था। रूपमती ने अच्छे से पूरी सब्ज़ी बनाई और बीच में वो बार बार अपने माथे को पोंछते हुए सामने बड़ी सी खिड़की की ओर देखती रही। सूरज अब एकदम सर पे था। दिन के खाने के समय को आधे घंटे से कम समय बचा था। अब खाना परोसने की बारी आ गई। रूपमती यही सोचते हुए उन पतीलों को देखते हुए वहाँ से गुजर रही थी, जब उसकी नज़र ज़मीन पर गिरी एक शीशी पर गई। उसे देखते ही रूपमती अपनी जगह पर रुक गई। वो हल्के से झुकी और उस शीशी को ध्यान से देखने लगी। उसने शीशी को हवा में उठाकर कहा, कोई जानता है कि ये किस चीज़ की शीशी है? रूपमती का सवाल उन दासियों से था। दासियों ने अपनी नज़रें हटाकर उस शीशी को देखा और एक दूसरे में खुसफुसाती हुई बोली, नहीं राजकुमारी, हम नहीं जानते। रूपमती ने जब ये सुना तो वो बोली अच्छा ठीक है, तुम लोग वापस काम पर लग जाओ। रूपमती ने ये कहकर शीशी को अपने हाथ में लेकर देखना शुरू कर दिया। वो शीशी एकदम खाली थी। उसमें आखिरी बार क्या चीज़ रखी थी, उसका थोड़ा सा भी निशान नहीं था उसमें। रूपमती ने वो शीशी अपने नाक के पास लाकर सूंघने की कोशिश की तो उसे नमक की हल्की सी बदबू आई। लेकिन इसके बावजूद भी रूपमती पूरे यकीन के साथ नहीं कह सकती थी कि इसमें नमक था। रूपमती ने देखा कि उस शीशी के आसपास वो सब्ज़ी उबलने में रखी थी, जो उसने कुछ देर पहले ही पकाई थी। रूपमती ने कुछ सोचते हुए एक चम्मच लिया और फिर उस सब्ज़ी को चख लिया। खाने में वो सब्ज़ी बिल्कुल सही थी। महाराज और बाकियों के हिसाब से भी खाने में रूपमती को कोई तकलीफ़ नहीं लगी। लेकिन फिर भी वो खाली शीशी उस जगह पर देखकर अब रूपमती का दिल बैठा जा रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इन दस पतीलों में से आखिर किस पतीले में नमक को अगर डाला है तो कहाँ डाला होगा। रूपमती आसपास रखी बाकी सब्जियों और खाने के पतीले में से थोड़ा थोड़ा चखने लगी, लेकिन सब सही था। रूपमती ने जिस पतीले को अभी तक नहीं चखा था, वो था खीर। अब क्योंकि महारानी इस खीर की इतनी तारीफ़ करके चली गई थी, रूपमती के मन में भी था कि शायद वो अच्छा बना था। सब्जियों के स्वाद में कोई परेशानी न मिलने पर रूपमती दासियों के साथ खाने को थाली में परोसने में लग गई। सारी दासियाँ तेज़ी से काम कर रही थी। पहले महाराज की थाली तैयार हुई और फिर बाकियों की। महाराज की थाली को एक तरफ़ रखते हुए रूपमती खीर लाने के लिए आगे बढ़ गई। उसने दासियों की ओर देखते हुए कहा, ठीक इसी तरह तुम बाकी थाली को भी लगाओ, मैं बस खीर लाती हूँ। दासियाँ उसकी बात सुनकर काम में लग गई। रूपमती खीर के पतीले के पास पहुंचकर कुछ गुनगुनाते हुए उसमें करछी डालकर राजकुमार के लिए खीर कटोरे में डालने लगी।
रूपमती धीमी मुस्कुराहट के साथ गुनगुना रही थी। उसे खुशी थी कि टाइम से पहले ही उसने सब कुछ पूरा कर लिया था। यहाँ तक कि उसने दूसरे कोने में कुछ लोगों को शाम के पकवान तैयार करने के लिए भी लगा दिया था। अब बस उसे जाकर उन्हें तेल में तलते हुए देखना था, जो काम जल्दी से वो निपटा सकती थी। अपने मन में ही कुछ सोचते हुए रूपमती बोली, आज तो राजकुमार को मैं अपने तीर कमान का कमाल दिखा दूँगी। ये कहते हुए रूपमती खुद ही में हंसने लगी। जब अचानक से उसकी नज़र उस पतीले से थोड़ी ही दूर पड़ी, उस शीशी के ढक्कन पर गई। रूपमती पहले सोच ही रही थी कि उसे उस शीशी का कोई ढक्कन नहीं मिला था, लेकिन वो ढक्कन उसे ऐसी जगह पर मिल गया था जहाँ पर उसे देखते ही रूपमती की हालत खराब होने लगी थी। ये रूपमती ने कुछ बोलने की कोशिश की, लेकिन उसके मुँह से कोई शब्द नहीं निकल रहा था। उस ढक्कन को देखते हुए रूपमती ने रसोई घर में इधर उधर देखा। सब लोग अपने काम में बहुत ज़्यादा घूम रहे थे। अब थालियाँ पूरी तरह से तैयार हो गई थी और बस रूपमती के आदेश का इंतज़ार था कि कब वो उन्हें बाहर जाने को बोलेंगे। रूपमती का दिल बैठा जा रहा था। कुछ सोचते हुए उसने करछी ली और फिर उस खीर में डालते हुए उसे थोड़ा सा चख लिया। रूपमती ने जैसे ही ऐसा किया, उसके मुँह का रंग उतर गया और उसने जितनी खीर को चखा था, वो उसने मुँह से बाहर निकाल दिया। फिर वो चिल्लाते हुए बोली, इस खीर में नमक किसने मिलाया है? इस आवाज़ से बाकी की दासियाँ भी अपनी जगह पर थम गई। उनमें से कोई नहीं जानता था कि ये काम किसने किया था। वो सब एक दूसरे को देखने लगी। रूपमती के पास अब टाइम बहुत कम था। खीर पूरी तरह से खराब हो चुकी थी। वो उसे अब ठीक नहीं कर सकती थी। उसे जल्द से जल्द नई खीर को तैयार करने की ज़रूरत थी। लेकिन इतनी जल्दी वो ऐसा कैसे करती? रूपमती के चीखने की आवाज़ एक और दासी थी, जो बड़े ध्यान से सुन रही थी। जैसे ही उसने रूपमती को इतना चिंता में देखा, उसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ गई और वो ये खबर सुनते ही छुपते हुए उस रसोई घर से बाहर निकल गई। रसोई घर से बाहर निकलने के ठीक बाद वो अपनी महारानी के पास गई और उनके आगे अपना सिर झुकाते हुए बोली, महारानी की जय हो। हाँ क्या खबर है? महारानी शीशे के आगे तैयार हो रही थी। अपने बालों पर आराम से हाथ फेरते हुए उन्होंने शीशे में अपनी शक्ल देखी और फिर हल्की मुस्कान के साथ दासी की तरफ़ पलट गई। दासी ने भी कहा, महारानी राजकुमारी रूपमती का समय खत्म हो गया है और उन्हें बस अभी अभी खीर के बारे में पता चला है। अब वो रसोई घर में सबके ऊपर चीख रही हैं। ये सुनते ही महारानी मुस्कुराने लगी और फिर उसी मुस्कान के साथ आगे बोली, अब क्या करेगी बेचारी राजकुमारी? अब तो कुछ नहीं हो सकता। इतने सारे लोगों के लिए इतनी जल्दी खीर तो बन ही नहीं सकती। ये कहते हुए महारानी ने अपनी शक्ल शीशे में दोबारा देखी और एक हाथ दिखाते हुए दासी को वापस लौट जाने के लिए कह दिया।
रूपमती रसोई घर में हैरानी भरी आँखों से उस खीर के पतीले को देख रही थी, जिसका अब कुछ नहीं हो सकता था। खीर पूरी तरह से खराब हो गई थी और उसकी दासियों का थाली बाहर ले जाने का समय भी आ गया था। रूपमती को तो कुछ समझ नहीं आ रहा था। इस समय उसका मन कर रहा था कि वो खिड़की से सीधे बाहर भाग जाए और इस जगह पर कभी लौट कर ना आए। लेकिन राजकुमारी रूपमती इस तरह से भय से भाग नहीं सकती थी। उसे अचानक से कुछ याद आया। कुछ सालों पहले रूपमती की माँ ने मीठे में उसे दूध से बनी एक खीर खिलाई थी। रूपमती को सिखाते हुए उसकी माँ ने कहा था, सबसे खास बात इस खीर की ये है कि ये जल्दी भी बन जाती है और इसका स्वाद भी उतना ही अच्छा रहता है। ये सोचते ही रूपमती काम पर लग गई। अपने आप को शांत करते हुए उन्होंने एक लंबी आह ली और फिर दासियों को अपने पास बुलाकर कहा, एक नया पतीला और दूध लेकर आओ, जल्दी। ये सुनते ही वो सारी दासियाँ काम पर लग गई। बाहर हॉल में सबके खाने का समय हो गया था। धीरे धीरे सब लोग अपने कक्ष से निकलकर खाने के लिए आने लगे थे। महाराज और बाकियों के बैठने से पहले ही खाना वहाँ लगना ज़रूरी था। इसलिए रूपमती ने बाकी दासियों को तुरंत ही काम पर लगा दिया और उन्हें थाली में बाकी सब्ज़ियाँ और खाना ले जाने को कहा। वो सब एक के बाद एक थाली बाहर ले जाकर मेज पर सजाने लगी। रूपमती के पास अभी भी पाँच मिनट थे बाकियों के आने से पहले। उसने उस दूध में बिना किसी दासी की मदद से खुद ही जल्दी से सब चीज़ें डाली और उसे पकने के लिए रख दिया। इतने में एक दासी रूपमती के पास आई और बोली, राजकुमारी, सब लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं। ठीक है, हम बस पाँच मिनट में इस खीर को भी बाहर ले जाएँगे। रूपमती ने ये कहा और फिर करछी से आराम से उस खीर को घुमाने लगी। बाहर थाली सामने रखे एक बड़े से मेज में महाराज, महारानी, राजकुमार और महल के बाकी के राजकुमार और राजकुमारियाँ बैठकर खाना खा रहे थे। राजकुमार यशवर्धन की नज़र खाने की जगह हर जगह थी। वो अपने आसपास रूपमती को ढूंढ रहे थे। रूपमती को रसोई घर की ज़िम्मेदारी इतने अचानक से मिली थी कि इस बारे में राजकुमार को अभी कुछ नहीं पता था। महारानी ने जैसे ही थाली की ओर देखा तो वो बोली, मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि आज के खाने की ज़िम्मेदारी राजकुमारी रूपमती की थी। मुझे मेरे आगे रखी थाली अच्छी तो नज़र आ रही है, लेकिन अधूरी भी। लगता है राजकुमारी रूपमती मीठा रखना भूल ही गई। <laughs> ये कहकर महारानी ने हंसना शुरू कर दिया। बाकी के राजकुमार और राजकुमारी भी हंसे, लेकिन महाराज के चेहरे पर कोई भाव नहीं थे। राजकुमार यशवर्धन भी ये बात सुनकर हैरान हो गए थे कि आज का खाना रूपमती की ज़िम्मेदारी थी।
आखिर क्या होगा रूपमती के साथ? क्या वो सही समय पर खीर बना पाएँगी? या फिर इसी तरह एक हँसी का पात्र बनकर रह जाएँगी? Rani Roopmati, जानने के लिए सुनते रहिए। Rani Roopmati, सिर्फ़ और सिर्फ़ Pocket FM पर।